लूसेंट सामान्य ज्ञान एक ऐसी पुस्तक है कि अगर आप लोग किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं और उस गवर्नमेंट एग्जाम में अगर gk gs से क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में अच्छी खासी संख्या में आते हैं तो आप लोग लूसेंट को पढ़ सकते हैं आराम से। और आप देखिए जो आपके स्टेट लेवल के एग्जाम होते हैं, जिसमें आप देखिए आपका पुलिस हो गया, दरोगा हो गया, ऐसा ही कहने का मतलब आप लोग शिक्षक भर्ती देखते रहते होंगे, और भी आप देखते होंगे पटवारी, या फिर आप देखिए कि आपके और भी विभागों में जो सर नौकरी निकलती है, या सेंट्रल एग्जाम की बात कर लीजिए, SSC, Bank, Railway, आप समझ रहे हैं, इनमें भी अच्छी खासी संख्या में gk gs से क्वेश्चंस आते हैं। और मैं इसीलिए हर बार आपसे बोलता हूं कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके कम से कम पुराने क्वेश्चंस पेपर चार से पाँच साल पुराने उठा के जरूर देखिए, उनका मूल्यांकन जरूर कीजिए और देखिए कि उनमें क्वेश्चंस आखिर किस तरह के पूछे जा रहे हैं और किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो मुझे लगता है कि आप लोगों को लूसेंट का महत्व मालूम चलेगा। मैंने तो यहाँ तक देखा है कि जब सिविल सर्विस या स्टेट PCS का प्रीलिम्स नज़दीक होता है तो लूसेंट को एक रिवीजन के तौर पर भी पढ़ा जाता है। तो अभी तक आपने देखा एक बहुत बड़ा हिस्सा हम लोग लूसेंट का कवर कर चुके हैं और लास्ट क्लास में आपने देखा होगा भौतिक विज्ञान को कवर किया हुआ था, फिजिक्स को कवर किया हुआ था। आज हम लोग बात करेंगे रसायन विज्ञान के बारे में। और रसायन विज्ञान में आप लोग क्या-क्या पढ़ोगे पहले ये देख लीजिए। पदार्थों, पदार्थ एवं उसकी प्रकृति पढ़ेंगे, परमाणु संरचना पर बात करेंगे, गैसों का आचरण देखेंगे, तत्वों का आवर्त वर्गीकरण देखेंगे, रासायनिक बंधन देखेंगे, ऑक्सीकरण एवं अवकरण पर बात करेंगे, अम्ल भस्म और लवण पर बात करेंगे, विलयन पर बात करेंगे, कार्बन और उसके यौगिक देखेंगे, ईंधन देखेंगे, धातुएं देखेंगे, अधातुएं देखेंगे, मिश्र धातु देखेंगे, मानव निर्मित पदार्थ देखेंगे और उत्प्रेरण देखेंगे। इन सभी चैप्टर को आप देखेंगे रसायन विज्ञान में हम लोग कवर करेंगे। चलिए टाइम नहीं गवाते हम लोग, टाइम की कीमत बहुत है आप लोगों के लिए, तो हम लोग शुरू करते हैं इसे। क्या करते हैं, शुरू करते हैं। कहां से शुरू करते हैं? और याद रखिए लूसेंट से संबंधित आपकी जितनी भी क्लासें ली जा रही हैं, लूसेंट बुक रिव्यू रिव्यू के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है और ये नई लूसेंट है आपकी, ठीक है, अभी तक अपडेटेड है एक तरह से, और आप सभी लोगों की मांग भी थी ऐसी। रसायन विज्ञान यानी कि chemistry कहते किसे हैं? तो विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत पदार्थों के गुण, संगठन, संरचना और उसमें होने वाले परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है। Chemistry अर्थात रसायन विज्ञान शब्द की उत्पत्ति मिस्र के प्राचीन शब्द कीमिया से हुई है, जिसका मतलब होता है काला रंग। मिस्र के लोग काली मिट्टी के को केमी कहते थे और प्रारंभ में रसायन विज्ञान के अध्ययन को केमी केमिटी किंग कहा जाता था। और लेवा लेवासियर को रसायन विज्ञान का पिता भी कहते हैं या जनक भी कहते हैं। एक क्वेश्चन भी कई बार आपका कई परीक्षाओं में पूछ लिया है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और आपको बता दूं, जब आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लेते हैं तो आप लोगों को एक बात समझ में आने लगती है कि इस लाइन से किस तरह का क्वेश्चन बन सकता है, समझ रहे हैं। पदार्थ और उसकी प्रकृति की बात करें, मैटर यानी कि पदार्थ, दुनिया की कोई भी वस्तु जो स्थान घेरती हो, जिसका द्रव्यमान होता हो और जो अपनी संरचना में परिवर्तन का विरोध करती हो, पदार्थ कहलाते हैं। उदाहरण के लिए जल, हवा, वायु आदि। प्रारंभ में भारतीय और यूनानियों का अनुमान था कि प्रकृति की सारी वस्तुएं पांच तत्वों के सहयोग से बनी हैं। ये पांच तत्व आप देखेंगे क्षितिज, जल, पावक, गगन और समीर है। भारत के महान ऋषि कनाड कनाद के अनुसार सभी पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से बने हैं, जिन्हें परमाणु कहते हैं। ये हमारे जो महान ऋषि थे कनाड साहब, इनकी परिभाषा है, ठीक है। और पदार्थों के अगर वर्गीकरण को आप लोग देखें तो यहाँ आप लोगों को दिखाई भी दे रहा होगा। भौतिक वर्गीकरण देख लीजिए, फिर आप लोग रासायनिक वर्गीकरण देख लेना। तो भौतिक वर्गीकरण में आप देखेंगे ठोस, द्रव, गैस, और रासायनिक वर्गीकरण में देखेंगे शुद्ध पदार्थ या मिश्रण। शुद्ध पदार्थ में अगर आप लोग देखें तो तत्व आएंगे और यौगिक आएंगे। तत्व में आप देखेंगे तो धात्विक, अधात्विक, और यौगिक में कार्बनिक, अकार्बनिक। मिश्रण में देखेंगे तो समांग, विषमांग। तो ये सभी पदार्थों के वर्गीकरण हैं। ठोस की बात करें तो पदार्थ की वह भौतिक अवस्था जिसका आकार एवं आयतन दोनों निश्चित होते हैं, उसे हम लोग ठोस कहते हैं। जैसे लोहे की छड़ हो गई, लकड़ी की कुर्सी हो गई, या बर्फ का टुकड़ा हो गया। द्रव की बात करें लिक्विड की, तो पदार्थों की वह भौतिक अवस्था जिसका आकार अनिश्चित एवं आयतन निश्चित हो, द्रव कहलाते हैं। जैसे अल्कोहल, पानी, तारपीन की तेल, मिट्टी मिट्टी तेल। गैस की बात करें तो पदार्थों की वह भौतिक अवस्था जिसका आकार एवं आयतन दोनों अनिश्चित हो, गैस कहलाती है। जैसे हवा हो गया, ऑक्सीजन हो गया। गैसों का कोई पृष्ठ नहीं होता है, इसका विसरण बहुत अधिक होता है और इसे आसानी से संपीड़ित किया जा सकता है। और ताप एवं दाब में परिवर्तन करके किसी भी पदार्थ की अवस्था को बदला भी जा सकता है, परंतु इसके अपवाद भी हैं, जैसे लकड़ी, पत्थर, ये केवल ठोस अवस्था में ही रहते हैं। लकड़ी तीन भौतिक अवस्था में रह सकती है। जल, माफ करिए, जल तीन भौतिक अवस्था में रह सकता है। पदार्थ की तीनों भौतिक अवस्थाओं में निम्न रूप से साम्य होता है: ठोस, द्रव, गैस। उदाहरण के लिए जल आप तीनों अवस्थाओं में देखते हैं। द्रव आप देख लीजिए, पानी आप लोगों के सामने रहता है, ठोस बर्फ के रूप में, गैस आप देखते होंगे बादल बनते उस समय देखा होगा आपने, ठीक है, भाप के रूप में। तो ये भी याद रखना चाहिए मुझे लगता है।
पदार्थ के कुछ, कुछ पदार्थ गर्म करने पर सीधे ठोस रूप में से गैस बन जाते हैं, जैसे ऊर्ध्वपातन कहते हैं, जैसे आयोडीन हो गया, कपूर हो गया। पदार्थ की चौथी अवस्था प्लाज्मा व पांचवी अवस्था बॉस आई आइंस्टाइन कंडेंसेट। तो ये पदार्थ की चौथी अवस्था प्लाज्मा है और पांचवी है बॉस आइंस्टाइन कंडेंसेट, ठीक है। और तत्व एलिमेंट, तत्व वह शुद्ध पदार्थ है जिसे जिसे किसी भी ज्ञात भौतिक एवं रासायनिक विधियों से ना तो दो या दो से अधिक पदार्थों में विभाजित किया जा सकता है और ना ही अन्य सरल पदार्थों के योग से बनाया जा सकता है। सोना, चांदी, ऑक्सीजन हो गया। यौगिक, यौगिक वह शुद्ध पदार्थ जो रासायनिक रूप से दो या दो से अधिक तत्वों के एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग से बने होते हैं, यौगिक कहलाते हैं। यौगिक के गुण अगर देखें तो उनके अवयवी तत्वों के गुणों से भिन्न होता है, जैसे जल हो गया, जल ऑक्सीजन एवं नाइट्रो हाइड्रोजन से मिलकर बनता है। इसमें ऑक्सीजन जलने में सहायक होता है और हाइड्रोजन खुद जलता है, लेकिन इन दोनों का यौगिक जल आग को बुझा देता है, तो ये भी याद रखिएगा। यहाँ कुछ पॉइंट दिए गए। पृथ्वी पर पाए जाने वाले प्रमुख तत्व उनका प्रतिशत आप सभी जानते हैं कि ऑक्सीजन भूतल पर सबसे ज़्यादा छियालीस दशमलव साठ परसेंट, सिलिकॉन सत्ताईस दशमलव बहत्तर परसेंट, एल्यूमिनियम आठ दशमलव तेरह परसेंट, लोहा पाँच परसेंट, कैल्शियम तीन दशमलव छः परसेंट, सोडियम दो दशमलव तिरासी परसेंट, पोटेशियम दो दशमलव उनसठ परसेंट, मैग्नीशियम दो point zero nine percent, titanium ये जीरो दशमलव चवालीस परसेंट, हाइड्रोजन ये आप देखिए जीरो दशमलव चौदह परसेंट, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। और मिक्सरण, मिश्रण वह पदार्थ जो दो या दो से अधिक तत्वों या यौगिक के यौगिकों के किसी भी अनुपात में मिलाने से प्राप्त होता है, मिश्रण कहलाता है। इसे सरल यांत्रिक विधि द्वारा पुनः प्रारंभिक अवयवों में प्राप्त किया जा सकता है, जैसे हवा हो गया। समांग मिश्रण, ये आप देखेंगे निश्चित अनुपात में अवयवों को मिलाने से समांग मिश्रण का निर्माण होता है। इसके प्रत्येक भाग के गुण धर्म एक समान होते हैं, जैसे चीनी या नमक का जलीय विलयन, हवा। विषमांग मिश्रण, अनिश्चित अनुपात में अवयवों को मिलाने से विषमांग मिश्रण का निर्माण होता है। इसके प्रत्येक भाग के गुण और उनके संगठन भिन्न भिन्न होते हैं, जैसे बारूद हो गया, कुहासा हो गया। यहाँ भी कुछ पॉइंट है। सामान्य शरीर में तत्वों की ऑक्सीजन देख औसत मात्रा देख लीजिए। ऑक्सीजन पैंसठ दशमलव जीरो परसेंट, कार्बन दूसरे नंबर पर अठारह दशमलव जीरो परसेंट, हाइड्रोजन दस दशमलव जीरो परसेंट, नाइट्रोजन तीन दशमलव जीरो परसेंट, कैल्शियम दो दशमलव जीरो परसेंट, फास्फोरस एक दशमलव जीरो परसेंट, पोटेशियम जीरो दशमलव पैंतीस परसेंट, सल्फर जीरो दशमलव पच्चीस परसेंट, सोडियम जीरो दशमलव पंद्रह परसेंट, क्लोरीन जीरो दशमलव पंद्रह परसेंट, मैग्नीशियम जीरो दशमलव जीरो पाँच परसेंट, लोहा जीरो दशमलव जीरो जीरो चार परसेंट, अन्य तत्व जीरो दशमलव जीरो चार छः परसेंट। ये हमारे शरीर में पाए जाने वाले औसत मात्रा है, ठीक है।
मिश्रण को अलग करने की कुछ विधियां भी हैं। रवा, रवाकरण, इस विधि के द्वारा अकार्बनिक ठोस मिश्रण को अलग किया जाता है और इस विधि में अशुद्ध ठोस मिश्रण को उचित विलायक के साथ मिलाकर गर्म किया जाता है और गर्म अवस्था में ही कीप द्वारा छान लिया जाता है। छानने के बाद विलयन को कम ताप पर धीरे धीरे ठंडा किया जाता है। ठंडा होने पर शुद्ध पदार्थ क्रिस्टल के रूप में विलयन से पृथक हो जाते हैं अलग, जैसे शर्करा और नमक के मिश्रण को एथाइल एल्कोहल में 348 केल्विन ताप पर गर्म करके इस विधि द्वारा वो अलग किया जा सकता है। ठीक है, एक आसवन विधि होती है। जब दो द्रवों के क्वथनांकों में अंतर अधिक होता है तो उसके मिश्रण को आसवन विधि से अलग करते हैं, अर्थात द्रवों के मिश्रण को अलग करने की विधि है। इसका प्रथम भाग वाष्पीकरण और दूसरा भाग संघनन। ऊर्ध्वपातन, इस विधि द्वारा दो ऐसे ठोस के मिश्रण को अलग करते हैं जिसमें एक ठोस ऊर्ध्वपातित हो और दूसरा नहीं। इस विधि से कपूर, नेफ्थलीन, अमोनियम क्लोराइड, एंथ्रासीन आदि को अलग करते हैं। आंशिक आसवन, इस विधि से वैसे मिश्रित द्रवों को अलग करते हैं जिनके क्वथनांकों में अंतर बहुत हो, कम होता है। खनिज तेल या कच्चे तेल में से शुद्ध डीजल, पेट्रोल, मिट्टी तेल, कोल तार आदि ऐसी विधि द्वारा अलग किए जाते हैं। वर्ण लेखन, वर्ण लेखन में देखेंगे तो यह विधि इस तत्व पर आधारित है कि किसी मिश्रण के विभिन्न घटकों की अवशोषण क्षमता भिन्न भिन्न होती है तथा वे किसी अवधि शोषर शोषक पदार्थ में भिन्न दूरियों पर अवशोषित होते हैं। इस प्रकार के वे पृथक कर लिए जाते हैं। भाप आसवन, इस विधि से कार्बनिक मिश्रण को शुद्ध किया जाता है जो जल में अघुलनशील होता है परंतु भाप के साथ बाष्पन बाष्पशील होता है। इस विधि द्वारा विशेष रूप से उन पदार्थों का शुद्धिकरण किया जाता है जो अपने क्वथनांक पर अपघटित हो जाते हैं, जैसे एसीटोन हो गया, मेथिल एल्कोहल हो गया। ठीक है, पदार्थ की अवस्था परिवर्तन, द्रवणांक, इसमें गर्म करने पर जब ठोस पदार्थ द्रव अवस्था में परिवर्तित होता है तो उसमें से अधिकांश में यह परिवर्तन एक विशेष दाब पर, एक नियत ताप पर होता है। यह नियत ताप वस्तु का द्रवणांक कहलाता है। मेल्टिंग पॉइंट, जब तक पदार्थ गलता ठोस के आखिरी कण तक रहता है तब तक यह ता, तब तक ताप स्थिर रहता है या विशेष दाब नियत रहता है। हिमांक, किसी विशेष दाब दाब पर वह नियत ताप जिस पर कोई द्रव जमता है हिमांक कहलाता है। सामान्यतः पदार्थ का द्रवणांक एवं हिमांक का मान बराबर होता है, जैसे बर्फ का द्रवणांक और हिमांक जीरो डिग्री सेल्सियस। अशुद्धियों की स्थिति की उपस्थिति में पदार्थों का हिमांक और द्रवणांक दोनों कम हो जाता है। द्रवणांक पर द्रवणांक का दबा दाब पर प्रभाव, उन पदार्थों के द्रव द्रवणांक दाब बढ़ाने से बढ़ जाते हैं जिनका आयतन गलने पर बढ़ जाता है, जैसे मोम, तांबा। उन पदार्थ के द्रवणांक दाब बढ़ाने से घट जाते हैं जिनका आयतन गलने पर घट जाता है, बर्फ, ढलवा लोहा। गलने तथा जमने पर आयतन में परिवर्तन, क्रिस्टलीय पदार्थों में से अधिकांश पदार्थ गलने पर आयतन में बढ़ जाते हैं। ऐसी दशा में ठोस अपने ही गल गले हुए द्रव में डूब जाता है। ढला हुआ लोहा, बर्फ, एंटीमनी, बिस्मत, पीतल आदि गलने पर आयतन में सिकुड़ते हैं। अतः इस प्रकार के ठोस अपने ही गले द्रव में प्लवन करते रहते हैं। इसी विशेष गुण के कारण बर्फ बर्फ का टुकड़ा गले हुए पानी में प्लवन करता है। सांचे में केवल वे पदार्थ ढाले जाते हैं जा सकते हैं जो ठोस बनने पर आयतन में बढ़ते हैं, क्योंकि तभी वे सांचे के आकार को पूर्णता प्राप्त कर सकते हैं। मुद्रण धातु ऐसे पदार्थ के बने होते हैं जो जमने पर आयतन में बढ़ते हैं, तो ये याद ये भी याद रखिएगा। चांदी या सोने की मुद्राएं ढाली नहीं जाती, केवल मोहर लगाकर बनाई जाती हैं। मिश्र मिश्र धातु का द्रवणांक उन्हें बनाने वाले पदार्थों के गलनांक से कम होता है, क्योंकि अशुद्धियां डाल देने पर पदार्थ का गलनांक घट जाता है। हिमकारी मिश्रण, किसी ठोस को उसके द्रवणांक पर गलने के लिए ऊष्मा की आवश्यकता होती है, उसकी गुप्त ऊष्मा होगी। यह ऊष्मा साधारणतः बाहर से मिलती है, जैसे जल में बर्फ का टुकड़ा मिलाने पर बर्फ गलेगी, परंतु गलने के लिए द्रवणांक पर वह जल से ऊष्मा लेगी, जिससे आप देखें जल का तापमान घटने लगेगा और मिश्रण का ताप घट जाएगा। हिमकारी मिश्रण का बनना इसी सिद्धांत पर आधारित है। उदाहरण, घर पर आइसक्रीम जमाने के लिए नमक का एक भाग और बर्फ का तीन भाग मिलाया जाता है। इससे इससे मिश्रण का ताप माइनस बाईस डिग्री सेल्सियस प्राप्त होता है। बाष्पीकरण, द्रव से बाष्प में परिणता होने की क्रिया को बाष्पीकरण कहते हैं। ये दो प्रकार से होता है, वाष्पन से और क्वथन से, बॉइलिंग से। क्वथन क्वथनांक से कम तापमान पर द्रव के बाष्प में परिवर्तित होने की क्रिया को वाष्पन कहते हैं। बाष्पन की क्रिया निम्न बातों पर निर्भर करती है। किन किन बातों पर? क्वथनांक का कम होना, क्वथनांक जितना कम होगा बाष्पन क्रिया उतनी ही अधिक तेजी से होगी। द्रव का ताप, द्रव का ताप अधिक होने से बाष्पन अधिक होगा। द्रव के खुले पृष्ठ का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल अधिक होने पर बाष्पन तेजी से होगा। द्रव के पृष्ठ पर, द्रव के पृष्ठ पर वायु बदलने पर बाष्पन तेज होगा और द्रव के पृष्ठ पर वायु का दाब जितना ही कम होगा उतना बाष्पन उतनी तेजी से होगा। द्रव के पृष्ठ पर बाष्प दाब जितना बढ़, बढ़ बढ़ता जाएगा बाष्पन की दर उतनी घटती जाएगी। क्वथनांक, बॉइलिंग पॉइंट, दाब के किसी दिए हुए नियत ता नियत मान के लिए वह नियत ताप जिस पर कोई द्रव उबल कर द्रव अवस्था से बाष्प की अवस्था में परिणता हो जाए तो वह नियत ताप द्रव का क्वथनांक कहलाता है। दाब बढ़ाने से द्रव का क्वथनांक बढ़ जाएगा और दाब घटने से द्रव का क्वथनांक घट जाता है। परमाणु संरचना आती है फिर, क्या परमाणु संरचना? परमाणु की बात करें तो परमाणु तत्व का वह छोटा से छोटा कण है जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले सकता है, परंतु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता है। परमाणु विद्युत उदासीन होता है।
अणु तत्व तथा यौगिक का वह छोटा से छोटा कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है अणु कहलाता है। परमाणु भार, किसी तत्व का परमाणु भार वह संख्या है जो यह प्रदर्शित करता है कि तत्व का एक परमाणु कार्बन ट्वेल्व के परमाणु के एक बारहवें भाग द्रव्यमान अथवा हाइड्रोजन के एक दशमलव जीरो जीरो आठ भाग द्रव्यमान से कितना गुना भारी है। अणु भार, किसी पदार्थ का अणु भार वह संख्या है जो यह प्रदर्शित करती है कि उस पदार्थ का एक अणु कार्बन बारह के एक परमाणु के एक बारहवीं भाग से कितना गुना भारी है। मोल धारणा, ए एक मोल किसी भी निश्चित सूत्र वाले पदार्थ की वह राशि है जिसके जिसमें इस पदार्थ की इकाई सूत्र की संख्या उतनी ही है जितनी शुद्ध कार्बन बारह आइसोटोप के ठीक बारह ग्राम में परमाणुओं की संख्या है। मोल इकाई का मान, मोल का मान छः दशमलव जीरो बाईस इंटू दस की पावर तेईस है और कार्बन दस ग्राम या एक मोल में आप देखें छः दशमलव जीरो बाईस इंटू दस की पावर तेईस परमाणु, जीरो दशमलव जीरो दो दो इंटू दस की पावर तेईस को आवोगाड्रो संख्या भी कहते हैं, आवोगाड्रो संख्या भी कहते हैं। मोल संख्या एक एवं द्रव्यमान दोनों का प्रतीक है। सन उन्नीस सौ सड़सठ में मोल को इकाई के रूप में स्वीकार किया गया था। बीसवीं शताब्दी में आधुनिक खोजों के परिणाम स्वरूप जे जे थॉम्सन, रदरफोर्ड, चैडविक आदि वैज्ञानिकों ने यह सिद्ध कर दिया कि परमाणु विभाज्य है और मुख्यतः तीन मूल कणों से बना हुआ है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। यहाँ आप लोग देख लीजिए, ये आपके कण हो गए, इलेक्ट्रॉन प्रतीक हो गया, आवेश हो गया, द्रव्यमान हो गया, द्रव्यमान हो गया, ग्राम में ए एम यू में खोज करता जे जे, ठीक है, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन का देख लीजिए, प्रतीक इसका माइनस वन की पावर ई पावर आप देखें जीरो, माइनस आवेश इसका माइनस वन, इसका द्रव्यमान ग्राम में देखें नौ दशमलव एक जीरो नौ पाँच इंटू दस की पावर माइनस अट्ठाईस ग्राम, और ए एम यू में देखें तो जीरो दशमलव जीरो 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 पाँच चार आठ छः, जे जे थॉम्सन ने इसकी खोज की थी। प्रोटॉन वन पी की पावर वन प्लस इसका आपका आवेश होगा। इसका द्रव्यमान देखें अगर ग्राम में तो एक दशमलव छः सात दो छः इंटू दस की पावर माइनस चौबीस ग्राम, और इसका द्रव्यमान देखें अगर ए एम यू में तो आप देखेंगे एक दशमलव जीरो जीरो सात तीन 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 पाँच। गोल्डस्टीन ने इसकी खोज की थी। न्यूट्रॉन जीरो एन की पावर वन, जीरो इसका आवेश होता है, और इसका द्रव्यमान ग्राम में देखना है तो एक दशमलव छः सात चार नौ इंटू दस की पावर माइनस चौबीस ग्राम, या द्रव्यमान ए एम यू में देखना है तो one point zero zero eight seven two four. इस चैडविक ने उन्नीस सौ बत्तीस में इसकी खोज की थी। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश का सफलतापूर्वक निर्धारण मिलीकन ने किया था तेल बूंद प्रयोग विधि से।
इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की खोज डी ब्रोगली ने की थी और पॉजिट्रॉन की खोज एंडरसन ने की थी। भारतीय वैज्ञानिक सत्येंद्र नाथ बसु के नाम पर विशिष्ट मूल कण बोसोन का नाम रखा गया है। लगभग द्रव्यमानहीन और आवेशहीन कण न्यूट्रॉन की खोज पोली ने 1930 में की थी। इसमें प्रचक्रण होता है। रदरफोर्ड का नाभिकीय परमाणु मॉडल। रदरफोर्ड और उनके विद्यार्थियों हैंस गीगर और अर्नेस्ट मार्सडेन ने सोने की बहुत ही पतली परत पर अल्फा किरणों के बौछार कर परमाणु का नाभिकीय मॉडल प्रस्तुत किया। इस मॉडल के बाद माने तो इसके अनुसार परमाणु का धनावेश तथा अधिकांश द्रव एक अति अल्प क्षेत्र में केंद्रित था। परमाणु के इस अति अल्प भाग को रदरफोर्ड के ने नाभिक का रदरफोर्ड ने गणना करके दिखाया कि नाभिक का आयतन परमाणु के कुल आयतन की तुलना में अत्यंत कम नगण्य होता है। परमाणु की त्रिज्या लगभग दस की पावर माइनस दस मीटर होगा और जबकि नाभिक की त्रिज्या लगभग दस की पावर माइनस पंद्रह मीटर होगा। नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार पंथों, जिन्हें कक्षा कहा जाता है, में तेजी से घूमता है। इलेक्ट्रॉन और नाभिक आपस में आकर्षण के स्थिर विद्युत बलों बलों द्वारा बंधे होते हैं। ठीक है। रदरफोर्ड रदरफोर्ड मॉडल का दोष। रदरफोर्ड परमाणु मॉडल किसी परमाणु की स्थायित्व की व्याख्या नहीं कर पाता है। यह मॉडल इलेक्ट्रॉनिक संरचना के बारे में कुछ भी वर्णन नहीं करता, अर्थात इससे यह पता नहीं चलता कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर किस प्रकार विद्यमान है और इनकी ऊर्जा क्या है। परमाणु क्रमांक, किसी तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या को आप लोग परमाणु क्रमांक कहते हैं। द्रव्यमान संख्या, किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्या का योग उस परमाणु का द्रव्यमान संख्या कहलाता है। द्रव्यमान संख्या बराबर आप देखेंगे प्रोटॉनों की संख्या प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या। क्वांटम क्वांटम संख्या के बारे में आप लोग सुनेंगे। स्पेक्ट्रम रेखाओं की सूक्ष्म प्रकृति समझाने तथा इलेक्ट्रॉन की ठीक ठीक स्थिति का वर्णन करने हेतु चार क्वांटम संख्याओं का प्रयोग किया जाता है। ये कौन सी है? ये आप देखेंगे मुख्य क्वांटम संख्या। क्या? मुख्य क्वांटम संख्या यह एक धनात्मक होती है, पूर्णांक है इसका, और इसका मान वन टू थ्री इस तरह से आप देखिए, और एन का मान बढ़ने से अनु, अनुमत कक्षाओं की संख्या बढ़ती है, इसे एन स्क्वायर द्वारा दिया जाता है। यह इलेक्ट्रॉन के मुख्य ऊर्जा स्तर को प्रदर्शित करती है। एन के बढ़ने से कक्षक की ऊर्जा बढ़ेगी। दीर्घंशी द्विगर्षी क्वांटम, यह इलेक्ट्रॉन कक्षा कक्षक की त्रिविमीय आकृति को प्रकट करता है। एल का न्यूनतम मान शून्य और अधिकतम मान एन माइनस वन होगा। चुंबकीय क्वांटम संख्या एम, यह उप ऊर्जा स्तरों के कक्षकों को प्रदर्शित करती है। एम का मान एल के मान पर निर्भर करता है। किसी एल के लिए एम का मान प्लस एल से लेकर माइनस एल तक होगा, शून्य सहित।
चक्रण क्वांटम संख्या एम एस। और 1925 में जॉर्ज ओल ओह लेनबेक और सैमुअल गाउट स्मिथ ने एक चौथी क्वांटम संख्या की उपस्थिति प्रतिपादित की थी, जो इलेक्ट्रॉन प्रचक्रण क्वांटम संख्या एम एस कहलाएगी और यह इलेक्ट्रॉन के चक्रण की दिशा को प्रदर्शित करती है। किसी चुंबकीय क्वांटम संख्या एम के लिए चक्रण क्वांटम संख्या एस का मान प्लस वन अपॉन टू और माइनस वन अपॉन टू होता है। क्वांटम यांत्रिकी का मूल समीकरण श्रोडिंजर द्वारा प्रतिपादित किया गया। इसके लिए 1933 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। श्रोडिंजर डेंजर डेंजर। पाउली का अपवर्जन नियम 1925 में आया हुआ था। इसके अनुसार एक दिए गए परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉनों के लिए चारों क्वांटम संख्याओं का मान समान नहीं हो सकता। यदि दो इलेक्ट्रॉनों के एन एल और एम के मान एक ही हों तो उसका चक्रण विपरीत होगा। हुंड का नियम भी आप लोगों ने सुना होगा, हुंड का अधिकतम बहुलता का नियम। इसके अनुसार इलेक्ट्रॉन तब तक युग्मित नहीं होते जब तक कि रिक्त कक्षा प्राप्त, अर्थात जब तक संभव इलेक्ट्रॉन अयुग्मित रहते हैं। हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत, इसके अनुसार किसी कण की स्थिति और वेग का एक साथ यथार्थ निर्धारण असंभव है। ऑफबाउ नियम, इस नियम द्वारा तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने के लिए विभिन्न परमाणु कक्षकों की ऊर्जा बढ़ने का क्रम, इस तरह से आप one S, two S, two P, three S, three P या फोर पी, इस तरह से आप देखें तो इस तरह से, और फिर आप देखिए कि four S, three D, four P, five S, four D, five P, six S, four F, five D, six P, seven S. समस्थानिक के बारे में सुने होंगे, आइसोटोप्स। समान परमाणु क्रमांक परंतु भिन्न परमाणु द्रव्यमानों के परमाणुओं को समस्थानिक कहते हैं। समान परमाणु क्रमांक होते हैं लेकिन आप देखेंगे इनके परमाणु द्रव्यमान अलग होते हैं। समस्थानिकों में प्रोटॉनों की संख्या समान होती है किंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है। जैसे एच हाइड्रोजन के है, आप देखिए one H one, one H two, one H three समस्थानिक है। रासायनिक अभिक्रिया में सभी समस्थानिक एक सा व्यवहार करते हैं लेकिन इसके भौतिक गुण भिन्न भिन्न होते हैं। प्रमुख कुछ समस्थानिक हैं उनका उपयोग यूरेनियम 235 चट्टान की आयु ज्ञात करने में इसका उपयोग होता है। सोडियम 24 रक्त के धक्के का पता लगाने में इसका उपयोग होता है। कोबाल्ट 60 रक्त कैंसर को नियंत्रित करने में इसका उपयोग होता है। आर्सेनिक 74 ट्यूमर का पता लगाने में इसका उपयोग होता है। आयोडीन 131 थायराइड ग्रंथि के उपचार में होता है। फास्फोरस 32 ल्यूकीमिया के उपचार में इसका उपयोग होता है। लोहा 59 या 59 अरक्तता का रोग पता लगाने में इसका उपयोग होता है। इनसे कई बार क्वेश्चन आ चुका है, पूछ लेगा रक्त के धक्के धक्के का पता लगाने के लिए किसका उपयोग होता है, या आपसे पूछे कि सोडियम सोडियम क्या सोडियम 24 का उपयोग किस लिए होता है, तो इन्हें याद रखना चाहिए। छोटी छोटी बातें हैं लेकिन बड़ी बड़ी बातें हो जाती हैं कभी। सबसे अधिक समस्थानिकों वाला तत्व पोलोनियम है। समभारिक क्या होता है? समान परमाणु द्रव्यमान परंतु भिन्न परमाणु क्रमांक के परमाणुओं को समभारिक कहते हैं। ये आर्गन में आप देख सकते हैं, ठीक है। सम न्यूट्रॉनिक, जिन परमाणुओं में न्यूट्रॉन की संख्या समान होती है उन्हें सम न्यूट्रॉनिक कहते हैं। वन एच थ्री, फिर आप देखिए हीलियम, इन दोनों परमाणुओं की नाभिकों में न्यूट्रॉनों की संख्या दो दो है। सम इलेक्ट्रॉनिक, जिन आयनों आयनों और परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास समान होते हैं सम इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं। इलेक्ट्रॉनिक सम इलेक्ट्रॉनिक परमाणुओं और आयनों में इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है। N E, N A plus, M G plus plus, A L plus plus सम इलेक्ट्रॉनिक हैं। गैसों के आचरण की बात कर लेते हैं। बॉयल का नियम पढ़ा हुआ आपने। स्थिर ताप पर गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है। चार्ल्स का नियम, स्थिर दाब पर किसी गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके परम ताप परम ताप का सीधा अनुपाती होता है, परम ताप, ठीक है। परम शून्य ताप, सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव तापमान माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस को परम शून्य ताप कहते हैं। इस ताप पर सभी गैसों का आयतन शून्य होता है। आवोगाड्रो का नियम, समान ताप और दाब पर सभी गैसों के समान आयतन में अणुओं की संख्या समान होती है। समान ताप व दाब पर विभिन्न गैसों के एक ग्राम अणु का आयतन बाईस दशमलव चार लीटर होता है और इस बाईस दशमलव चार लीटर में आप देखें तो छः दशमलव जीरो दो दो इंटू दस की पावर तेईस अणु होते हैं। आदर्श गैस की ऊर्जा मोल की संख्या पर निर्भर करती है। अवस्था समीकरण पी वी बराबर एन आर टी, जहां आर एक मोलर गैस स्थिरांक है, पी वी बराबर आर टी, एन बराबर वन मोल गैस के लिए है। गैसों का विसरण, घनत्व में अंतर रहते हुए पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध गैसों के आपस में मिलने जुलने की स्वाभाविक प्रक्रिया को विसरण कहते हैं। ग्राहम का गैसीय विसरण नियम, नियत ताप पर एवं दाब पर गैसों की विसरण की अपेक्षित गतियों उसके घनत्व तथा अथवा अणुभार के वर्गमूल के व्युत्क्रमानुपाती होती है। यहाँ इसका सूत्र भी दिया जा रहा है तो इन्हें भी देख सकते हैं आप लोग। हाइड्रोजन गैस की विसरण की गति ऑक्सीजन के विसरण की गति से चार गुनी अधिक होती है। फिर आपका तत्वों का वर्गीकरण आ गया। मेंडलीव का आवर्त नियम, 19वीं शताब्दी के मध्य में रशियन वैज्ञानिक डी आई मेंडलीव ने तत्वों और उनके यौगिकों यौगिकों के तुलनात्मक अध्ययन से एक नियम प्रस्तुत किया जिसे मेंडलीव का आवर्त नियम भी कहते हैं। ये अठारह सौ उनहत्तर की बात है। मेंडलीव के आवर्त नियम के अनुसार तत्वों का भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्त फलन होते हैं। क्या होते हैं? आवर्त फलन होते हैं।
मेंडलीव द्वारा बनाई गई आवर्त सारणी में नौ वर्ग और सात आवर्त हैं। मेंडलीव ने उन उस समय तक ज्ञात सभी तत्वों के शामिल करने के लिए आंतरिक बहुत से अज्ञात तत्वों के लिए स्थान रिक्त रखे छोड़ दिए थे। मेंडलीव के आवर्त सारणी के कोष की बात करें तो हाइड्रोजन को क्षार धातु और हेलोजन को हेलोजन जैसे दोहरे व्यवहार के कारण दोनों वर्गों में रखा गया है। समान गुण वाले तत्वों को अलग अलग रखा गया है, जैसे C U, H G, A G, T I, A U, P T, B A, P B. उच्च परमाणु भार वाले तत्वों को कम परमाणु भार वाले तत्वों के पहले रखा गया है, जैसे आयोडीन को टेल्यूरियम के बाद रखा गया है। सम स्थानकों के लिए स्थान नहीं है। आठवें वर्ग में तीन तत्वों को एक साथ समूहीकृत किया गया है। मेंडलीव से पूर्व डॉ डोबेराइनर और न्यूलैंड्स ने भी तत्वों को, को समूह में व्यवस्थित करने का प्रयास किया, परंतु उनके वर्गीकरण की पद्धति सफल नहीं हुई। डोबोराइनर के त्रिक 1817 में जर्मन रासायनिक थे वुल्फ मॉन्ग गांग डोबराइनर ने तीन तीन तत्वों वाले कुछ समूहों को चुना और उन समूहों को तिक कहा। उस समय तक ज्ञात तत्वों में केवल तीन त्रिक ही ही से ज्ञात कर सके थे और फलस्वरूप वर्गीकरण की यह पद्धति असफल रही। लियो न्यूलैंड्स का अष्टक सिद्धांत, ये अठारह सौ छियासठ की बात है। अंग्रेजी वैज्ञानिक जॉन न्यूलैंड्स ने ज्ञात तत्वों को परमाणु द्रव्यमान के आरोही क्रम में व्यवस्थित किया और छप्पनवें तत्व थोरियम पर समाप्त किया। उन्होंने पता किया कि प्रत्येक आठवें तत्व का गुणधर्म पहले तत्व के गुणधर्म के समान है। उन्होंने इसकी तुलना संगीत के अष्टक से की और इसलिए इन्होंने उन्होंने अष्टक का सिद्धांत कहा। अष्टक का सिद्धांत केवल कैल्शियम तक लागू होता है। किस तक? कैल्शियम तक। न्यूलैंड्स ने कल्पना की कि प्रकृति में केवल छप्पन तत्व विद्यमान है और भविष्य में कोई अन्य तत्व नहीं मिलेगा, लेकिन बाद में कई अन्य तत्व आए। अपनी सारणी में न्यूलैंड्स ने दो तत्वों को एक साथ रख दिया, कुछ आसमान तत्वों को एक स्थान पर रख दिया था और उपरोक्त कारणों से अष्टक सिद्धांत असफल रहा। आधुनिक आवर्त सारणी की बात करें, आधुनिक आवर्त सारणी मौसले के नियम पर आधारित है। इसके अनुसार तत्वों के गुण उनकी परमाणु संख्या के अवध फलन होते हैं और गुण हो गए वर्ग के ऊपर से नीचे आने पर आवर्त में और फिर आवर्त में बाएं से जाए जाने पर। परमाणु का आकार वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर क्या प्रभाव पड़ता है? बढ़ता है। और आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर घटता है। विद्युत धनात्मकता बढ़ती है, यहाँ घटती है। आयत आयनन ऊर्जा घटती है, यहाँ बढ़ती है। विद्युत ऋणात्मकता घटती है, यहाँ बढ़ती है। इलेक्ट्रॉन प्रीति ये घटती है, बढ़ती है। आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त की संख्या सात होती है और एवं वर्ग की संख्या नौ होती है। वर्ग में एक से लेकर आप देखिए सात तक दो उपवर्गों ए और बी में बटे हुए। इस प्रकार उपवर्गों सहित कुल वर्गों की संख्या अठारह है। प्रत्येक आवर्त का प्रथम सदस्य क्षार धातु और अंतिम सदस्य कोई अक्रिय गैस, सिर्फ पहले आवर्त का पहला सदस्य हाइड्रोजन जो अपवाद है। आधुनिक आवर्त सारणी में परमाणु संख्या संतावन से लेकर इकहत्तर तक को लैंथेनाइड श्रेणी और परमाणु संख्या नवासी से लेकर एक सौ तीन तक को एक्टिनाइड श्रेणी कहा जाता है।
तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। दुर्लभ मृदा आवर्त सारणी में ज्ञात 118 रासायनिक तत्वों में से 17 तत्वों का एक प्रमुख समूह है और प्रमुख रूप से लैंथेनाइड समूह के रासायनिक तत्वों के 15 तत्व और स्कैंडियम और इंटियम को सम्मिलित रूप से में दुर्लभ मृदा धातु के नाम से जानते हैं। दुर्लभ मृदा धातु विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक सामानों, डिल्फ drives, MP3 players, miniature chargeable batteries, display, TV monitor, night vision चश्मा, मोबाइल फोन आदि के निर्माण में विविध रूपों में प्रयुक्त होता है। मिसाइल निर्देश प्रणाली, जेट फाइटर इंजनों, अंडर वाटर माइन डिटेक्टर्स आदि के निर्माण में भी इसका व्यापक महत्व होता है। वैश्विक स्तर पर दुर्लभ मृदा निक्षेपों भंडारों के मामले में चीन प्रथम स्थान पर है। इसके बाद क्रमशः Brazil, Australia, Bharat, America, Malaysia का स्थान आता है। फिर आप देखेंगे आयनन वैभव, ऊर्जा की वह न्यूनतम मात्रा जो तत्वों की एक गैसीय परमाणु की बाह्यतम कक्षा से एक इलेक्ट्रॉन को निकाल बाहर करने के लिए आवश्यक होता है। इलेक्ट्रॉन बंधुता, जब उदासीन परमाणु एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो उसके फल उसके फलस्वरूप उत्पन्न ऊर्जा को इलेक्ट्रॉन बंधुता कहते हैं। वर्ग आप सात ए में के तत्वों को इलेक्ट्रॉन की इलेक्ट्रॉन बंधुता उच्च होती है। सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता क्लोरीन की होती है। विद्युत ऋणात्मकता, किसी तत्व की परमाणु की वह क्षमता जिससे वह साझेदारी की इलेक्ट्रॉन जोड़ी को अपनी ओर खींचती है तो उस तत्व उसे उस तत्व की विद्युत ऋणात्मकता कहते हैं। फ्लोरीन की विद्युत ऋणात्मकता सबसे अधिक है, किसकी? फ्लोरीन की। निष्क्रिय गैसों का गलनांक निम्न होता है और वहीं वर्ग चार ए के तत्वों का गलनांक उच्चतम होता है। तो इन्हें भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं रासायनिक बंधन के बारे में। और chemistry में आप लोग जब टेंथ ट्वेल्थ में होंगे उस समय आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, इलेक्ट्रॉन के पुनर्वितरण के फलस्वरूप बने बंधन को परमाणु बंधन कहते हैं, एटॉमिक बॉन्ड कहते हैं। परमाणु बंध तीन तरह के होते हैं, विद्युत संयोजी बंध और सहसंयोजी बंधन और उपसहसंयोजी बंधन। विद्युत संयोजी बंधन की बात करें तो जब बंध का निर्माण इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के द्वारा होता है उसे विद्युत संयोजी बंध कहते हैं। इस तरह से जैसे आप देखिए N A plus plus C L, फिर आप देखेंगे N A plus C L या एन ए सी एल, ठीक है। आए फिर आप देखेंगे आयनिक यौगिक के गुण। आयनिक यौगिक ध्रुवीय घोल में प्रायः घुलनशील होता है। वह घोलक जिनका पराविद्युत स्थिरांक होता है उच्च होता है ध्रुवीय घोलक कहलाते हैं, जैसे जल हो गया। द्रवणांक और क्वथनांक उच्च होते हैं, जलीय घोल विद्युत का सुचालक होता है, आयनन की मात्रा प्रायः उच्च होती है। जालक ऊर्जा, किसी रवा के आयनों को एक दूसरे के अनंत दूरी तक अलग करने के लिए आवश्यक ऊर्जा को जालक ऊर्जा कहते हैं।
सहसंयोजी बंधक बंधन, जब दो सादृश्य या आदर्श परमाणु अपनी बाह्यतम कक्षा में के इलेक्ट्रॉनों का आपस में साझा करके सहयोजी करते हैं तब उसके बीच स्थित बंध को सहसंयोजन बंधन कहते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं सी एल टू, ठीक है, अभिक्रिया करके सी एल टू बना लेता है। फिर आप देखेंगे आपका सहसंयोजी यौगिक के गुण अगर देखें तो सहसंयोजी बंधन दृढ़ और दिशात्मक होता है, अतः वे विभिन्न स्थानिक अवस्था में रहते हैं वह त्रिविमीय त्रिविम समावयवता प्रदर्शित करते हैं। सहसंयोजी यौगिक आणविक रूप में रहते हैं, न कि आयनिक रूप में। इस कारण एक घोल ही अवस्था में विद्युत के कुचालक होते हैं। ताप दाब की सामान्य अवस्था में ये प्रायः गैस, बाष्पशील, द्रव, मुलायम, ठोस पदार्थ होते हैं। इनका द्रव्यांक और क्वथनांक निम्न होता है। ध्रुवीय घोलकों में प्रायः अघोलनशील, किंतु अध्रुवीय घोलकों में प्रायः घुलनशील होता है। विद्युत ऋणात्मकता बंध की प्रकृति, जब दो परमाणुओं के विद्युत ऋणात्मकता के बीच काफी अंतर हो तब उनके बीच बंधन आयनिक होगा। जब दो परमाणुओं के बीच की विद्युत ऋणात्मकता के बीच अंतर हो तब बंधन ध्रुवीय सहसंयोजक होगा। जब दो परमाणुओं की विद्युत ऋणात्मकता के बीच अंतर शून्य के बराबर होगा तब सहसंयोजी बंधन बनेगा। फिर आप देखिए उपसहसंयोजी बंधन, ऐसा बंध जो दो परमाणुओं के बीच एक इलेक्ट्रॉन जोड़ी की साझेदारी से बनता है, किंतु साझेदारी का इलेक्ट्रॉन जोड़ी सिर्फ एक ही परमाणु द्वारा प्रदत्त होता है। उपसहसंयोजी बंधन में जो परमाणु परमाणु इलेक्ट्रॉन जोड़ी प्रदान करता है उसे प्रदाता कहते हैं, और जो परमाणु इलेक्ट्रॉन जोड़ी की को स्वीकार करता है उसे स्वीकारक कहते हैं, जैसे H two S O four, ठीक है, यहाँ एस इस दो उपसहसंयोजी बंध से जुड़ा हुआ है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का निर्जन जोड़ी, इलेक्ट्रॉन का वह जोड़ा जो सहसंयोजक बंध के निर्माण में भाग नहीं लेता है उसे ही इलेक्ट्रॉन की निर्जन जोड़ी कहते हैं। जैसे जल के निर्माण में ऑक्सीजन के पास और अमोनिया के निर्माण में नाइट्रोजन के पास क्रमशः दो जोड़ा, एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन शेष रह जाता है और जिनका साझा किसी भी परमाणु के साथ नहीं होता है, ठीक है। निर्जन जोड़ी यहाँ आप देख भी रहे हैं। N A N H four C L में आयनी सहसंयोजी और उपसहसंयोजी आबंध होते हैं। हाइड्रोजन बंध भी सुना होगा। एच एफ ओ या एन के सहयोग से बने यौगिक के अणु ध्रुवीय होते हैं। एच एफ, एच टू ओ और H N H three. H F अणु में एच विद्युत धनात्मक और एफ विद्युत ऋणात्मक तत्व है, अतः एच और एफ के बीच सहसंयोजी बंधन में संलग्न इलेक्ट्रॉन युग्म जोड़ा थोड़ा एफ की ओर खींच खींच जाता है, फलतः एफ परमाणु पर थोड़ा ऋण आवेश और आप देखिए एच परमाणु पर थोड़ा धन आवेश आ जाता है, अतः एच एफ अणु का विद्युत धनात्मक सिरा दूसरे एच एफ अणु के विद्युत ऋणात्मक सिरे को अपनी ओर खींच लेता है। बंधन ऊर्जा का क्रम एकल बंधन, द्विबंध और त्रिबंध। बंध दूरी का क्रम एकल बंध, द्वितीय बंध, द्विबंध और त्रिबंध। बंधों की क्रियाशीलता अगर आप देखें तो एकल बंध, द्विबंध और त्रिबंध त्रिबंध यह आकर्षण दो एच एफ अणुओं के बीच एक नए प्रकार के बंधन का सृजन करता है जिसे हाइड्रोजन बंधन कहते हैं। हाइड्रोजन बंधन जल और N C N H C N hydrogen cyanide में है और एच टू एस में हाइड्रोजन बंधन नहीं है। सह हाइड्रोजन बंधन एक कमजोर स्थिर विद्युत आकर्षण बल है जो सहसंयोजक बंधन से कमजोर होता है। हाइड्रोजन बंधन सिर्फ फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन के यौगिकों में ही पाया जाता है। सिग्मा बंध जब दो परमाणुओं के ऑर्बिट एक दूसरे से एक रेखिक रेखिक अक्ष पर अतिव्यापन करते हैं तब दोनों परमाणुओं के बीच बने बंधन का सिग्मा को सिग्मा बंधन कहते हैं। संकरण का प्रमुख प्रकार एसपी संकरण, यह रेखीय आकृति का होता है। एसपी स्क्वायर संकरण यह त्रिकोणीय आकृति का होता है। एसपी क्यू आप देखें संकरण, यह त्रिकोणीय पिरामिड आकृति का होता है। एसपी की पावर थ्री डी संकरण यह त्रिकोणीय द्विपरामिडीय आकृति का होता है। एसपी थ्री और डी स्क्वायर संकरण यह अष्टफलकीय आकृति का होता है। और एसपी की पावर थ्री और डी की पावर थ्री संकरण यह पंचभुजीय द्विपरामिडीय आकृति का होता है। पाई बंध जब दो परमाणु परमाणिक ऑर्बिटलों के पास अतिव्यापन होता है तो इससे निर्मित बंधन को पाई बंधन कहते हैं। क्या कहते हैं? पाई बंधन। फिर आप देखेंगे ऑक्सीकरण और अवकरण। ऑक्सीकरण विद्युत ऋणात्मक परमाणु या मूलक का अनुपात बढ़ना या घट या धन आवेश का बढ़ना, इलेक्ट्रॉन का इलेक्ट्रॉन का त्याग ऑक्सीकरण कहलाता है। जैसे आप देखिए यहाँ Na क्रिया करके Na plus plus E ऑक्सीकरण, Fe plus plus आप देखिए Fe plus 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 और E ऑक्सीकरण, ठीक है। अवकरण विद्युत धनात्मक परमाणु या मूलक मूलकों के अनुपात का बढ़ जाना या धन आवेश का घट जाना या इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करना अवकरण कहलाता है। जैसे सी यू प्लस प्लस आप देखिए plus two E C U यहाँ अवकरण, ठीक है। रेडॉक्स अभिक्रिया, ऑक्सीकरण अवकरण की क्रियाएं साथ साथ होती हैं और अर्थात जब एक पदार्थ इलेक्ट्रॉन त्याग करता है तो दूसरा उसे ग्रहण कर लेता है, इसे ही रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। अवकारक जिस पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है अर्थात जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है उसे अवकारक कहते हैं। कुछ प्रमुख अवकारक H two C O, H two S, S O two, C, S N C L two. ऑक्सीकारक किसे कहते हैं? जिस पदार्थ का अवकरण होता है, जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है उसे ऑक्सीकारक कहते हैं। कुछ प्रमुख ऑक्सीकारक O two, O three, H two O two, N H O three, K M N O N O, K M N O four, K two C R two O seven. सबसे प्रबल ऑक्सीकारक एजेंट फ्लोरीन है। क्या है? फ्लोरीन है। ऑक्सीकारक एवं अवकारक दोनों जैसा आचरण करने वाला पदार्थ हाइड्रोजन सल्फाइड है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड है, हाई सल्फर डाइऑक्साइड है, नाइट्रस अम्ल है। ऑक्सीकरण संख्या क्या होती है? किसी तत्व की ऑक्सीकरण संख्या वह संख्या है जो किसी अणु या आयन में उस परमाणु पर आवेशों की संख्या को बताती है। यदि उस अणु या आयन से शेष सभी परमाणुओं को संभावित आयनों के रूप में अलग कर दिया जाए, जैसे एम एन में ऑक्सीकरण की संख्या K M N O four, K M N four, अब इस तरह से plus one plus X plus कोष्टक आप देखेंगे माइनस एट बराबर जीरो, एक्स माइनस सेवन बराबर जीरो, एक्स बराबर सेवन। अतः के एम एन ओ फोर में एम एन की ऑक्सीकरण की संख्या सेवन है। हाइपोक्लोरस अम्ल में क्लोरीन की ऑक्सीकरण की अवस्था प्लस वन है। ओ एफ टू में ऑक्सीजन ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण अवस्था धनात्मक प्लस टू में होती है। क्या होती है? प्लस टू में होती है। ठीक है, तो इन्हें भी याद रखिएगा। ऑक्सीकारक वह पदार्थ जो किसी दूसरे पदार्थ की ऑक्सीकरण संख्या बढ़ा देता है ऑक्सीकारक कहलाता है। अवकारक वह पदार्थ जो किसी दूसरे पदार्थ की ऑक्सीकरण संख्या को घटा देता है अवकारक कहलाता है। ऑक्सीकरण वह अभिक्रिया जिसमें किसी परमाणुओं की परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या का मान बढ़ जाता है ऑक्सीकरण कहलाता है। अवकरण वह अभिक्रिया जिसमें किसी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या घट जाती है उसे अवकरण कहते हैं। ठीक है, अम्ल भस्म लवण। अम्ल की बात करें तो अम्ल बेयौगिक पदार्थ हैं जिनमें हाइड्रोजन प्रतिस्थाप्य के रूप में रहता है। आर नियम के अनुसार अम्ल एक ऐसा यौगिक है जो जल में घुलकर H प्लस आयन देता है। बोरोन्स ट्रेड एवं लॉरी सिद्धांत के अनुसार अगर आप देखें तो अम्ल वह पदार्थ है जो किसी दूसरे पदार्थ को प्रोटीन प्रदान करने की क्षमता रखता है। लुईस इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत की अगर अनुसार देखें तो वह यौगिक अम्ल वह यौगिक है जिसमें इलेक्ट्रॉन की एक निर्जन जोड़ी स्वीकार करने की प्रवृत्ति होती है। अम्ल आप सभी जानते हैं कि स्वाद में खट्टे होते हैं। कुछ प्राकृतिक अम्ल हैं, प्राकृतिक स्रोत हैं, अम्ल हैं, जैसे सिरका एसिटिक अम्ल देखने को मिलेगा, संतरा साइट्रिक अम्ल, इमली टार्टरिक अम्ल, टमाटर ऑक्सेले ऑक्सेलिक अम्ल, दही खट्टा दूध लैक्टिक अम्ल, नींबू साइट्रिक अम्ल, चींटी का डंक मेथेनोइक अम्ल, बिच्छू का डंक मेथेनोइक अम्ल, बिच्छू बूटी नेथोल ये आप देखेंगे मेथेनोइक अम्ल, अंगूर टार्टरिक अम्ल, दुर्गंधयुक्त मक्खन ब्यूटायरिक अम्ल। ये पूछ लेता है कई बार कि आपका संतरा में कौन सा अम्ल होता है या इमली में कौन सा अम्ल होता है, टमाटर में कौन सा अम्ल होता है, तो इन्हें आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, अम्ल का जलीय विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है। अम्ल का जो जलीय विलयन होता है नीले लिटमस को कैसा कर देता है? लाल कर देता है। अम्लों के उपयोग की बात करें तो खाने के काम आते हैं, जैसे खट्टे दूध, लैक्टिक अम्ल, सिरका या एवं अचार एसिटिक अम्ल, सोडा वाटर व अन्य पेय कार्बनिक अम्ल, अंगूर टार्टरिक अम्ल, सेब मैलिक मैलिक अम्ल, नींबू व नारंगी साइट्रिक अम्ल। बेकिंग बेकिंग पाउडर बनाने में टार्टरिक अम्ल का उपयोग होता है। खाना पचाने में एचसीएल अम्ल का उपयोग होता है। नाइट्रिक अम्ल का प्रयोग सोना व चांदी के शुद्धिकरण में किया जाता है। लोहा पर जस्ते की परत चढ़ाने के पहले लोहा को साफ करने में H two S O four और एच एन ओ थ्री का प्रयोग करते हैं। कपड़े से जंग के धब्बे हटाने के लिए ऑक्से ऑक्सेलिक ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग होता है। फोटोग्राफी में भी इसका उपयोग किया जाता है। कुछ अम्लों का प्रबलता घटते क्रम में एच सी एल, फिर आप देखें H N O three, H two S O four, C H three, C double O H. अम्लराज यह तीन अनुपात एक के अनुपात में सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल का ताजा मिश्रण होता है। यह सोना एवं प्लेटिनियम को गलाने में समर्थ होता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल एक अन्य नाम म्यूरी म्यूरिएटिक अम्ल है या खनिज अम्ल भी है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल एस एफ में कांच घुलनशील होता है। कांच आप समझ रहे हैं। बेंजोइक अम्ल दवा बनाने में काम आता है। भस्म ऐसा यौगिक जो अम्ल से प्रतिक्रिया कर लवण एवं जल देता है भस्म कहलाता है। ब्रॉन्स्टेड लोरी के सिद्धांत के अनुसार वह यौगिक जिसमें प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता हो भस्म कहलाता है। लुईस इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत के अनुसार वह यौगिक जिसमें इलेक्ट्रॉन की एक निर्जन जोड़ी प्रदान करने की क्षमता होती है भस्म कहलाता है। ठीक है, तो ये कोई मूवी वाला भस्म नहीं है कि भस्म कर देंगे। अम्ल दो प्रकार के होते हैं, जल में विलेय भस्म। भस्म दो प्रकार के होते हैं, जल में विलेय वैसा भस्म जो जल में विलेय हो क्षार कहलाता है, यह लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है और स्वाद में कड़वा होता है, जैसे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड। जल में अविलेय भस्म ये अम्ल के साथ प्रतिक्रिया कर लवण जल बनाते हैं, लेकिन क्षार के अन्य गुण प्रदर्शित नहीं करते हैं। जेड एन ओ सी ओ कोष्टक ओ एच, फिर आप देखेंगे two F E O F E two O three. ठीक है, कुछ प्रमुख भस्मों के उपयोग हो गए आपके ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड घरों में चूना पोतने में आता है इसका काम, सी ए कोष्टक ओ एच कोष्टक बंद अप नीचे टू। गारा एवं प्लास्टर बनाने में, ब्लीचिंग पाउडर बनाने में, चमड़ा के ऊपर का बाल साफ करने में, जल को मृदु बनाने में, अम्ल के जलन पर मरहम पट्टी करने में। कास्टिक सोडा या सोडियम हाइड्रोक्साइड की बात करें एन ए ओ एच की, तो साबुन बनाने में इसका उपयोग होता है। पेट्रोलियम साफ करने में, दवा बनाने में, कपड़ा एवं कागज बनाने में, कारखानों को साफ करने में।
मिल्क ऑफ मैग्नेशिया या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड पेट की अम्लीयता को दूर करने में। लवण अम्ल एवं भस्म की प्रतिक्रिया के फलस्वरूप लवण और एवं जल का निर्माण होता है। N A O H plus H C L, N A C L, H two O कुछ प्रमुख लवण के उपयोग हैं। इनमें आप देखेंगे साधारण नमक या सोडियम क्लोराइड खाने के रूप में एवं अचार के परिरक्षण में इसका उपयोग होता है। खाने का सोडियम या सोडियम का बाइकार्बोनेट N A H C O three पेट की अम्लीयता को दूर करने और अग्निशमक यंत्रों में इसका उपयोग किया जाता है। धावन सोडा, धोवन सोडा या sodium carbonate N A two S C O three ten H two O कपड़ा धोने में इसका उपयोग होता है। कास्टिक सोडा या सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH इसका उपयोग अपमार्जक का चूर्ण बनाने में होता है। पोटेशियम नाइट्रेट KNO3 बारूद बनाने में इसका उपयोग होता है। पीएच स्केल भी आप लोगों ने सुना होगा कि इसका पीएच मान इतना होता है। किसी विलयन की अम्लीयता या क्षारीयता को व्यक्त करने के लिए पीएच मापदंड का प्रयोग किया जाता है। तो अर्थात पीएच बराबर माइनस लॉग, फिर आप देखेंगे कोष्टक एच प्लस, अर्थात किसी विलयन में हाइड्रोजन आयनों के सांद्रण के व्युत्क्रम के लघु गणक को उस विलयन का पीएच मान कहते हैं। किसी विलयन का पीएच मान सात से कम होने पर यह विलयन अम्लीय होता है और सात से अधिक होगा तो इसका मान क्या होगा, ये क्षारीय होगा, ठीक है। और सात पर आप देखें तो एक तरह से क्या होता है, सात पर इसका नाम उदासीन रहता है, ठीक है। सोरे सोरेन सेन ने 1909 में पीएच स्केल दिया था। हमारा शरीर सात से 7.8 पीएच परास के बीच कार्य करता है। जीवित प्राणी केवल संकीर्ण पीएच परास में ही जीवित रह सकते हैं। कुछ सामान्य पदार्थों के पीएच मान हो गया, इनसे भी पूछ लेता है। समुद्र जल का पीएच मान क्या है, 8.4, रक्त का 7.4, लार का 6.5, दूध का 6.4, मूत्र का छः छः, शराब का 2.8, सिरका का 2.4, नींबू का 2.2। और शराब जो पीते होंगे उन्हें मालूम होगा किस तरह का इसका स्वाद रहता है, ठीक है, तो उन्हें मालूम रहता ही होगा कि नहीं रहता होगा। वर्षा के जल की पीएच मान जब 5.6 से कम होती है तो वह अम्लीय वर्षा कहलाती है। पीएच मान परिवर्तन के कारण दंत क्षय, मुंह के पीएच का मान 5.5 से कम होने पर दांत का क्षय प्रारंभ हो जाता है। दांतों का एनिमल कैल्शियम को फॉस्फेट का बना होता है जो शरीर का सबसे कठोरतम भाग होता है। यह जल में नहीं घुलता, लेकिन मुंह के पीएच का मान 5.5 से कम होने पर संचारित हो जाता है। शराब पीकर गाड़ी चलाने वाले ड्राइवरों की जांच के लिए पुलिस द्वारा प्रयुक्त श्वास विश्लेषक अम्ल क्षार अभिक्रिया के आधार पर की जाती है। ये क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे, इंटरव्यू में भी बन सकता है, ठीक है। विलयन पर बात कर लेते हैं। विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समांग मिश्रण है जिसमें किसी निश्चित ताप और विलयन, विलेय और विलायक की अपेक्षित मात्राएं एक निश्चित सीमा तक निरंतर परिवर्तित हो सकती हैं। किसी विलयन में विलेय के कणों की त्रिज्या दस की पावर माइनस सात सेंटीमीटर से कम होती है, अतः इन कणों की सूक्ष्मदर्शी द्वारा भी नहीं देखा जा सकता है। विलयन स्थायी एवं पारदर्शक होता है। विलेय और विलायक, विलयन में जो पदार्थ अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में होता है उसे विलायक कहते हैं, अर्थात तथा जो पदार्थ कम मात्रा में उपस्थित रहते हैं उसे विलेय कहते हैं। जिस विलायक का डाई इलेक्ट्रिक नियतांक जितना अधिक होता है वह उतना ही अच्छा विलायक माना जाता है। जल का डाई इलेक्ट्रिक नियतांक का मान अधिक होने के कारण इसे सार्वत्रिक विलायक कहते हैं। विलयन के प्रकार की बात करें तो ठोस में ठोस का विलयन मिश्र धातु जैसे पीतल हो गया, तांबा में जस्ता। ठोस में द्रव का विलयन, थैलियम में पारा का विलयन। ठोस में गैस का विलयन, कपूर में वायु का विलयन एक तरह से। द्रव में ठोस का विलयन, पारा में लेड का विलयन। द्रव में द्रव का विलयन, जल में अल्कोहल का विलयन एक तरह से उदाहरण एक कहिए। द्रव में गैस का विलयन, जल में कार्बन डाइऑक्साइड का विलयन। गैस में ठोस का विलयन, धुआं और वायु में आयोडीन का विलयन। गैस में द्रव का विलयन, कोहरा, बादल, अमोनियम गैस का जल में विलयन। गैसों में गैसों का विलयन, वायु और गैसों का मिश्रण। विलायक के उपयोग की बात करें तो औषधि के निर्माण में, निर्जल धुलाई में, पेट्रोलियम, बेंजीन, ईथर जैसे विलायकों का। इत्र निर्माण में, अनेक प्रकार के पेय व खाद्य पदार्थों के निर्माण में। संतृप्त विलयन क्या होता है? किसी निश्चित ताप पर बना ऐसा विलयन जिसमें विलेय पदार्थ की अधिकतम मात्रा घुली हुई हो, संतृप्त विलयन कहलाता है। असंतृप्त विलयन किसी निश्चित ताप पर बना ऐसा विलयन जिसमें विलेय पदार्थ की और अधिक मात्रा उस ताप पर घुलाई जा सकती है, असंतृप्त विलयन कहलाता है। अति संतृप्त विलयन ऐसा असंतृप्त विलयन जिसमें विलेय की मात्रा उस विलयन को संतृप्त करने के लिए आवश्यक विलेय की मात्रा से अधिक घुली हो, अति संतृप्त विलयन कहलाता है। विलेयता किसी निश्चित ताप निश्चित ताप और दाब पर 100 ग्राम विलायक में घुलने वाली विलेय की अधिकतम मात्रा को उस विलेय पदार्थ की उस विलायक में विलेयता कहते हैं। विलेयता बराबर आप देखें विलेय की मात्रा अपॉन विलायक की मात्रा इंटू सौ गुणे सौ, ठीक है। किसी पदार्थ की विलायक में विलेयता विलायक तथा विलेय की प्रकृति पर ताप एवं दाब पर निर्भर करती है। विलेयता पर प्रभाव पर ताप का प्रभाव देखें तो सामान्य ठोस पदार्थ की विलेयता ताप बढ़ाने से बढ़ती है। कुछ ठोस पदार्थों की विलेयता ताप बढ़ाने से घटती है, जैसे sodium sulphate, calcium hydroxide, calcium nitrate आदि। किसी द्रव में गैस की विलेयता ताप बढ़ने से घट घटती है। विलेयता का पर दाब का प्रभाव अगर दाब देखें तो दाब बढ़ाने पर द्रव में गैस की विलेयता बढ़ती है। विलयन का सांद्रण किसी विलायक या विलयन की इकाई मात्रा में उपस्थित विलेय की मात्रा को विलयन का सांद्रण कहते हैं। जिस विलयन में विलेय की पर्याप्त मात्रा घुली रहती है उसे सांद्र विलयन कहा जाता है।
और जिसमें विलेय की कम मात्रा घुली रहती है उसे तनु विलयन कहा जाता है। और सभी तनु विलयन असंतृप्त विलयन होते हैं। जो विलयन विलयन जैसा जितना कि अधिक तनु होगा उतना ही अधिक असंतृप्त होगा। परिक्षेपण, जब किसी पदार्थ के कण परमाणु, अणु या आयन दूसरे पदार्थ के कणों के इर्द गिर्द छितरा दिए जाते हैं तो यह क्रिया परिक्षेपण कहलाती है। पहले पदार्थ को परिक्षेपित पदार्थ, दूसरे को परिक्षेपण माध्यम कहा जाता है। परिक्षेपण के फलस्वरूप दो प्रकार के पदार्थ बनते हैं, विषमांग पदार्थ नीलंबन और कोलाइड, और समांग पदार्थ वास्तविक विलयन। नीलंबन आप लोग सुनते हैं, इससे इसमें अपरिक्षेपित कणों का आकार दस की पावर माइनस थ्री सेंटीमीटर से दस की पावर माइनस चार सेंटीमीटर या इससे अधिक होता है। इन्हें आंखों से देखा जा सकता है। इनके कण छन्ना पथ के आर पार नहीं जा सकते हैं और ये अस्थायी होते हैं तथा इनके कणों में परिक्षेपण माध्यम से अलग हो जाने की प्रवृत्ति पाई जाती है। उदाहरण, नदी का गंदा पानी, वायु में धुआं। कोलाइड भी आप लोगों ने सुना होगा, कोलाइड, इसमें परिक्षेपित कणों की का आकार दस की पावर माइनस पाँच सेंटीमीटर से दस की पावर माइनस सेवन सेंटीमीटर के बीच होता है। इसके कणों को नग्न आंखों की सहायता से नहीं देखा जा सकता है, बल्कि सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखा जा सकता है। इसके कण छन्ना पथ के आर पार जा सकते हैं, लेकिन चरम पथ से नहीं निकल सकते हैं। और इसके कणों में परिक्षेपण माध्यम से अलग हो जाने की बहुत कम प्रवृत्ति पाई जाती है। उदाहरण, दूध, गोंद, रक्त, स्याही आदि। कोलाइड के विभिन्न प्रकार। सोल, वैसा कोलाइड जिसमें ठोस कण द्रव में परिक्षेपित होते हैं उसे सोल कहा जाता है। रबर के दस्तानों का निर्माण विद्युत लेपन द्वारा रबर सोल से किया जाता है। जेल, वैसा कोलाइड जिसमें ठोस कण द्रव में समान रूप से परिक्षेपित हो तो होते हैं, पर उनमें प्रवाह प्रवाहता फ्लो नहीं होता है, जैसे जेल कहलाती है, जैसे जेली और जिलेटिन। एरोसोल, किसी गैस में द्रव या ठोस कणों का परिक्षेपण एरोसोल कहलाता है। जब परिक्षेपित कण ठोस होता है तो ऐसे एरोसोल को धुआं कहा जाता है। जब परिक्षेपित पदार्थ द्रव होता है तो ऐसे एरोसोल को कोहरा कहते हैं। कोहरा तो आप लोगों ने देखा होगा, सुना भी होगा। जब परिक्षेपण का माध्यम जल, अल्कोहल एवं बेंजीन हो तो कोलाइडों का क्रमशः हाइड्रोसोल, अल्कोहल और बेंजोसोल कहते हैं। पायस, ये क्या होता है? जब किसी कोलाइड में एक द्रव के सारे कण दूसरे द्रव के सारे कणों में परिक्षेपित हो जाते हैं तो लेकिन घुलते नहीं हैं, तो इसे कोलाइड को पायस कहते हैं और पायस बनाने की प्रक्रिया को पायसीकरण कहते हैं। दूध एक प्राकृतिक पायस है, जबकि प्रेंट एक कृत्रिम पायस है। कोड लीवर तेल जिसमें जल जल के कण तेल में परिक्षेपित होते हैं भी पायस का उदाहरण है। सबसे बड़े पैमाने पर पायसीकरण के रूप में साबुन और डिटर्जेंट का प्रयोग किया जाता है। इनकी पायसीकरण की प्रकृति कपड़ों को धोने में सहायता करती है। पायसी कारकों का प्रयोग अयस्कों के सांद्रण में भी किया जाता है। झाग, द्रव में गैस का परिक्षेपण झाग कहलाता है। ये साबुन से उत्पन्न होते हैं।
वास्तविक विलयन, इसके कण आणविक आकार वाले होते हैं, अर्थात उनके कणों का आकार दस की पावर माइनस सात से लेकर आठ की दस की पावर माइनस आठ सेंटीमीटर होता है। इसके कण छन्नापथ के आकार आर पार आसानी से जा आ जा सकते हैं। यह सबसे स्थायी और पारदर्शक होता है। ये आंख तथा सूक्ष्मदर्शी से दिखाई नहीं देते हैं। अपोहन, कोलाइडी विलयन को वास्तविक विलयन से पृथक करने की प्रक्रिया अपोहन कहलाती है, अर्थात इस विधि द्वारा कोलाइडी विलयन को शुद्ध किया जाता है। ब्राउनी गति, कोलाइडी विलयन के कण लगातार इधर उधर भागने लगते हैं, इसे ब्राउनी गति कहते हैं। यदि गति कोलाइडी कणों की प्रकृति पर निर्भर नहीं करती, कण जितने ही सूक्ष्म होते हैं तथा माध्यम की श्यानता जितनी ही कम होती है और एवं ताप जितना ही अधिक होता है, यह गति गति उतनी ही तेज होती है। स्कंदन, जब कोलाइडी विलयन में कोई विद्युत अपघट्ट मिला मिलाते हैं तो कोलाइडी कणों का आवेश उदासीन हो जाता है, उसका अवक्षेपण हो जाता है, इसे स्कंदन कहते हैं। वास्तविक विलयन विलयन और कोलाइडी विलयन में अंतर देखना है तो वास्तविक विलयन और कोलाइडी विलयन, वास्तविक विलयन में पदार्थ विलेय के कणों का आकार व्यास दस की पावर माइनस सात से कम होता है। कोलाइडी विलयन में पदार्थ के विलेय के कणों के आकार व्यास प्राय दस की पावर माइनस सात सेंटीमीटर से दस की पावर माइनस पाँच सेंटीमीटर के बीच होता है। और इसमें आप वास्तविक विलयन में आप देखें तो इस पदार्थ के कण हर अवस्था में आदर्श होते हैं। कोलाइडी के कणों से उत्पन्न प्रकाश विकिरण को अल्ट्रा माइक्रोस्कोप द्वारा देखा जाता है। वास्तविक विलयन में इसमें पदार्थ का कण क्रमशः कण प्रकाश का विकिरण नहीं करते हैं और कोलाइडी में आप देखें विलयन में कण प्रकाश का विकिरण करते हैं। वास्तविक विलयन में इस विलयन का पारस पारस पारासरणी दाब अधिक होता है, इसका परासरणी दाब अपेक्षाकृत कम होता है। और वास्तविक विलयन में यह समांग एवं एकांकी व्यवस्था वाला होता है, यह विषमांग तथा दो व्यवस्था वाला होता है एक तरह से। टिंडन प्रभाव, टिंडल प्रभाव, टिंडन नहीं टिंडल प्रभाव। जब किसी कोलाइडी विलयन में तीव्र प्रकाश गुजारते हैं और इसके लंबवत रखे सूक्ष्मदर्शी से देखते हैं तो कोलाइडी कण काली पृष्ठभूमि में आलपिन की नोक की भांति चमकने लगता है, इसे टिंडल प्रभाव कहते हैं। टिंडल प्रभाव का कारण प्रकाश का विकिरण है। बफर बफर विलयन वह विलयन जो किसी जो कि अम्ल या क्षार की साधारण मात्राओं को अपनी प्रभावी अम्लता या क्षारता में पर्याप्त परिवर्तन किए बिना अवशोषित कर लेते हैं, इसे बफर विलयन कहते हैं। जैसे सोडियम एसीटेट एसीटेट तथा एसीटेट अम्ल का मिश्रण एक प्रभावी बफर है जब उसे पानी में विलय किया जाता है। विलयन का रंग सूचक हो गया, अम्लीय विलयन, क्षारीय विलयन, उदासीन विलयन। मेथाइल ऑरेंज एक गुलाबी, पीला, नारंगी। लिटमस लाल, नीला और बैंगनी। फेनोल्फथेलिन रंगीन, गुलाबी, रंगीन। तो इन्हें भी याद रखिएगा, रखिएगा या नहीं रखिएगा।
अब हम लोग बात करते हैं कार्बन और उसके यौगिकों के बारे में। और याद रखिए, कार्बन से आपने देखा होगा क्वेश्चन आता रहता है। क्या होता रहता है? आता रहता है। कार्बन ये एक सबसे पहले यही बात रखिए कि अधातु है, धातु नहीं है। इसका परमाणु संख्या अगर आपसे पूछे तो छः है, सिक्स है। इसे आधुनिक आवर्त सारणी में कि वर्ग चार ए में रखा गया है। और के कुले ने बताया कि कार्बन की संयोजकता चार होती है और इसने ही कार्बनिक यौगिकों की, की होमोलोगस सीरीज की बात प्रतिपादित की थी। अपररूपता, वैसे पदार्थ जिनके रासायनिक गुण समान और भौतिक गुण भिन्न हो अपररूप कहलाते हैं और इस घटना को अपररूपता कहलाता है कहते हैं। कार्बन के दो मुख्य अपररूप हैं, एक तो हीरा और एक ग्रेफाइट। हीरा और ग्रेफाइट, ठीक है। हीरा आप लोग देखते हैं कि सबसे कीमती आप लोग देखते हैं। आपके यहाँ पन्ना, मध्य प्रदेश में जाएंगे तो पन्ना में हीरे की खाने भी है। हीरे के गुण की बात करें तो यह ताप एवं विद्युत का कुचालक होता है और यह दुनिया का सबसे कठोर भाग है। यह किसी भी द्रव में नहीं घुलता और इस पर अम्ल क्षार आदि का कोई प्रभाव भी नहीं पड़ता है। और इसके रवि घनाकार होते हैं। इसका अपवर्तनांक 2.417 होता है, यानी कि 2.417 होता है। अतः पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण यह बहुत चमकता है और इस पर रेडियम से निकलने वाली एक्स किरणों के पड़ने पर यह हरा रंग प्रदर्शित करता है। शुद्ध हीरा पारदर्शक और रंगहीन होता है। कुछ हीरे काले भी होते हैं जिन्हें बोर्ड कहते हैं और इनका उपयोग शीशा काटने में किया जाता है। और ग्रेफाइट के गुण की बात करें तो यह विद्युत का सुचालक होता है और इसके, इसका अपेक्षित घनत्व 2.2 यानी कि 2.2 होता है। कागज पर रगड़ने पर, रगड़ने से यह उस पर काला निशान बना देता है और इसलिए इसको काला शीशा भी कहते हैं। ग्रेफाइट का उपयोग पेंसिल बनाने में, परमाणु भट्टी में विमंदक के रूप में, इलेक्ट्रोड के रूप में व कार्बन आर्क बनाने में इसका उपयोग होता है। हीरा में कार्बन sp3 एवं ग्रेफाइट में कार्बन sp2 प्रसंस्कृत रहता है। कच्ची चीनी को रंगीन करने हेतु एनिमल चारकोल का प्रयोग करते हैं। कच्ची चीनी को रंगीन करने हेतु काय का उपयोग करते हैं? एनिमल चारकोल का उपयोग करते हैं। हाइड्रोकार्बन, कार्बन और हाइड्रोजन की यौगिक को आप लोग हाइड्रोकार्बन कहते हैं। हाइड्रोकार्बन का एक प्राकृतिक स्रोत पेट्रोलियम कच्चा तेल है और जिसे प्रकृति द्वारा पृथ्वी में कुछ विशेष प्रकार की अवसादी चट्टानों के बीच बने भंडारों में संरक्षित किया गया है। हाइड्रोकार्बन तीन प्रकार के होते हैं। इसमें आप देखिए संतृप्त हाइड्रोकार्बन, जिस कार्बन हाइड्रोकार्बन में प्रत्येक कार्बन परमाणु की चार संयोजकताएं एक सहसंयोजी आबंध द्वारा संतुष्ट होती हैं उसे संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं या एल्केन कहते हैं। एल्केन श्रेणी का सामान्य सूत्र आप देखेंगे C N H two N plus two द्वारा दर्शाया जाता है, जहां एन किसी अणु में उपस्थित कार्बन परमाणुओं की संख्या होगी। मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन आदि एल्केन के प्रमुख उदाहरण हैं।
असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, बेक हाइड्रोकार्बन जिनमें कम से कम दो निकटस्थ कार्बन परमाणु आपस में द्विबंध अथवा त्रिबंध बनाकर अपनी संयोजकता संतुष्ट करते हैं, उसे आप लोग असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। द्विबंध वाला असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को एल्कीन कहते हैं। और एल्कीन श्रेणी का सामान्य रासायनिक सूत्र होता है C N C N H two N, ठीक है। और इस श्रेणी का पहला सदस्य एथीन है और त्रिबंध वाला असंतृप्त हाइड्रोकार्बन एल्काइन कहलाता है। एल्काइन का सामान्य सूत्र आप देखेंगे C N H two N minus two होता है और सबसे सरल एल्काइन एथाइन है, ठीक है। कौन है? एथाइन है, ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे एरो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, बेंजीन सरलतम एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है, इसकी संरचना वलय होती है और इस तरह से आप लोग इन्हें देख भी सकते हैं। बेंजीन की खोज माइकल फैराडे ने 1625 में की थी और उन्होंने इसे बाइकार्बोनेट ऑफ हाइड्रोजन का नाम दिया था। आगे चल के इसे बेंजीन नाम दिया गया, क्या? बेंजीन नाम दिया गया। इसके बारे में क्या याद, याद रखना है, इस पॉइंट को जरूर नोट कर लीजिएगा आप कि जो बेंजीन की खोज किसने की थी? माइकल फैराडे ने। कब? 1825 में। उन्होंने इसे बाइकार बाइकार्बोनेट ऑफ हाइड्रोजन का नाम दिया, आगे चलकर इसे बेंजीन नाम दिया गया। अब बात करते हैं समावयवता की। और जब दो या दो से अधिक यौगिकों के अणुसूत्र समान होते हैं परंतु उनके गुणों में अंतर होता है तो तब इस विशेष गुण को समावयवता कहते हैं और प्राप्त यौगिक एक दूसरे के समावयवी कहलाते हैं। इसके दो प्रकार होते हैं, एक तो आप देखेंगे संरचनात्मक समावयवता और यह परमाणु के भिन्न बंधों के बंधों के कारण उत्पन्न होते हैं। एक त्रिबिंब समावयवता होती है, यह अंतरिक्ष में परमाणुओं के भिन्न प्रबंधन के कारण उत्पन्न होते हैं। बहुलीकरण, बहुलकीकरण ये आप देखेंगे जब एक ही यौगिक के दो अथवा अधिक अणु आपस में सहयोग करके एक बड़ा अणु बनाते हैं तब इसे अभिक्रिया को बहुलकीकरण कहा जाता है। और उसे इस अभिक्रिया में भाग लेने वाले अणु को मोनोमर और उत्पाद को पॉलीमर बहुलक कहते हैं। बहुलीकर बहुल बहुलकीकरण की विशेषताओं की बात करें तो इसमें एक यौगिक के अणु परस्पर सहयोग करते हैं, किसी भी अणु का निष्कर्षण नहीं होता है और बहुलक का अणुभार मूल यौगिक के अणुभार का गुणक होता है। और प्राकृतिक बहुलक के उदाहरण है स्टार्च, सेल्यूलोज और प्लास्टिक, प्राकृतिक प्लास्टिक का उदाहरण है ला है। रासायनिक विधि से तैयार प्लास्टिक दो प्रकार के होते हैं, एक तो थर्मोप्लास्टिक और एक होता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। थर्मोप्लास्टिक की बात करें तो यह गर्म, यह गर्म करने गर्म करने पर मुलायम तथा ठंडा करने पर कठोर होता है, हो जाता है और इसमें यह गुण सदैव मौजूद रहता है, चाहे इसे कितनी बार ठंडा और गर्म क्यों ना किया जाए। और जिन कार्बनिक यौगिकों यौगिकों के अंत में एक द्विबंध रहता है, उनके योग बहुलीकरण से थर्मोप्लास्टिक्स बनते हैं। उदाहरण के लिए पॉलीस्टाइरीन, पॉलीथीन, नायलॉन और पॉलीविनाइल क्लोराइड और टेफ्लॉन। पॉलीथीन एथिलीन को उच्च ताप पर उच्च दाब पर बहुलीकरण बहुलीकरण के फलस्वरूप प्राप्त होता है। इसका उपयोग तार के ऊपर का आवरण और पैकिंग थैलियां बनाने में उपयोग होता है। खाने के पदार्थ को पैक करने में पॉलीएथिलीन का और बरसाती बनाने में पॉलीकार्बोनेट का प्रयोग किया जाता है। ये छोटे छोटे पॉइंट है, लेकिन याद रखिए मोटे पॉइंट मानिए, इनसे क्वेश्चन पूछ लेता है। पॉलीस्टाइरीन फेनिल एथिलीन के बहुलीकरण के फलस्वरूप प्राप्त होता है। इसका उपयोग अम्ल रखने की बोतल, सेलों के कवर आदि बनाने में उपयोग होता है। पॉलीविनाइल क्लोराइड वाइनिल क्लोराइड के बहुलीकरण से प्राप्त होता है। इसका उपयोग पतली चादरें, फिल्म, बरसाती सीट कवर आदि बनाने में उपयोग होता है। फिर आप देखेंगे थर्मोसेटिंग बहु प्लास्टिक, यह वह प्लास्टिक है जो पहली बार गर्म करते समय मुलायम हो जाता है और उस इस उसे इच्छित आकार में ढाल लिया जाता है। इसे पुनः गर्म करके मुलायम नहीं बनाया जा सकता है और इस प्रकार अनुत्क्रमणीय बहुलकों को ताप दृढ़ बहुलक कहते हैं। उदाहरण के लिए बेकेलाइट, मेलामाइन, ठीक है, मेलामाइन। और बेकेलाइट की बात करें तो यह फिनॉल तथा फॉर्मेल्डिहाइड को सोडियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में गर्म करके प्राप्त किया जाता है। इसका उपयोग रेडियो, टेलीविजन आदि के केस और बाल्टी आदि बनाने में उपयोग होता है। टेफ्लॉन नामक प्लास्टिक का निर्माण टेट्राफ्लोरोइथिलीन के बहुलक से होती है और इसका उपयोग ना चिपकने वाली कहाड़ी के निर्माण में किया जाता है। ठीक है। रबड़, रबड़ दो तरह की होती है, एक तो प्राकृतिक होती है, संश्लिष्ट होती है। प्राकृतिक की बात करें तो आइसोप्रीन का बहुलक होता है या थर्मोप्लास्टिक है। और वल्कनीकरण, वल्कनीकरण प्राकृतिक रबड़ को सल्फर के साथ मिलाकर गर्म करने पर की क्रिया को वल्क वल्कनीकरण कहते हैं। इसके बाद रबड़ एक निश्चित आकार ग्रहण कर लेता है और इस प्रकार के रबड़ का उपयोग दस्ताना, रबड़ बैंड बनाने में होता है। वल्कनीकरण प्रक्रिया से रबड़ बनाने की खोज चार्ल्स गुडईयर ने की थी। और रबड़ आसानी से कार्बन डाइसल्फाइड में घुल जाता है। प्राकृतिक रबड़ काफ़ी मुलायम भी होता है और इसे कठोर बनाने के लिए इसमें कार्बन मिलाया जाता है, तब इसका प्रयोग ट्यूब, टायर आदि बनाने में किया जाता है। संश्लिष्ट रबड़, संश्लिष्ट एक तरह से आप देखिए संश्लिष्ट रबड़ संश्लिष्ट रबड़ नियोप्रीन किलो टू क्लोरोब्यूटाडाइन के बहुलीकरण से बनता है। इसका उपयोग विद्युत रोधी पदार्थ, विद्युत तार, कन्वेयर बेल्ट, खनिज तेल के ले जाने वाले पाइप बनाने में किया जाता है। एक आप सुनते हैं थाइकॉल, यह दूसरा कृत्रिम रबड़ है जो डाइक्लोरोइथेन को पॉलीसल्फाइड की प्रतिक्रिया से बनाया जाता है। इसका उपयोग खनिज तेल ले जाने वाले पाइप बनाने में, विलायक जमा करने वाले टैंक आदि बनाने में इसका उपयोग होता है। थाइकोल रबड़ को ऑक्सीजन मुक्त करने वाले रसायनों के साथ मिलाकर रॉकेट इंजनों में ठोस ईंधन के रूप में प्रयोग होता है। रेशे बेश्रृंखला युक्त ठोस जिनकी लंबाई चौड़ाई की अपेक्षा सैकड़ों या हजारों गुना अधिक होती है, रेशे कहलाते हैं। रासायनिक रेशे नायलॉन, नायलॉन शब्द न्यूयॉर्क शहर के एन वाई या फिर लंदन के एल ओ एन को मिलाकर बनाया गया है। आप देखिए, और नायलॉन ऐसे छोटे कार्बनिक अणुओं में बहुलीकरण प्रक्रिया बहुलीकरण प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है जो प्राकृतिक रूप से उपलब्ध नहीं है। और यह एक पॉलीएमाइड रेशे का उदाहरण है जिसमें एमाइड समूह प्रत्येक इकाई पर होता है और तथा बार बार दोहराया जाता है। पॉलीएमाइड एमाइड रेशा बनाने के लिए दो एमीन संयोग समूह युक्त किसी कार्बनिक यौगिक की अभिक्रिया किसी ऐसे कार्बनिक यौगिक के साथ की जाती है जिसमें कार्बोक्सिलिक अम्ल के दो समूह होते हैं। नायलॉन मानव द्वारा संश्लिष्ट क्रिया किया गया पहला रेशा था जिसका निर्माण सर्वप्रथम सन 1935 में किया गया था और व्यापारिक स्तर पर पहली बार सन उन्नीस सौ उनतालीस में महिलाओं के लिए जुराबे इससे बनाई गई। और नायलॉन का उपयोग मछली पकड़ने के जाल, जाल, पैराशूट के कपड़ा, टायर, दांत, ब्रश, पर्वतारोहण के लिए रस्सी आदि में किया जाता है। फिर आप देखें रेयॉन, इसमें अगर आप लोग देखना चाहिए तो सेलुलोज से बने कृत्रिम रेशे को रेयॉन कहते हैं। रेयॉन बनाने के लिए सेलुलोज कागज की लुगदी या कास्ट को लिया जाता है और इसे सांद्र तथा ठंडे सोडियम हाइड्रोक्साइड तथा कार्बन डाई सल्फाइड से उपचारित करते हैं और उसके बाद इस सेलुलोज के विलयन को धातु बेलनों में बने छिद्रों में से होकर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल में गिराया जाता है। यहाँ इसके लंबे लंबे तंतु बन जाते हैं। रियोन रासायनिक दृष्टि से सूत के समान है और रियोन का उपयोग कपड़ा बनाने में, कालीन बनाने में, चिकित्सा क्षेत्र में लिंट या फिर जाली बनाने के लिए किया जाता है। ठीक है, पॉलीएस्टर की बात करें तो इसे इंग्लैंड में विकसित किया गया था और इसे संश्लिष्ट करने के लिए दो हाइड्रोक्सिल हाइड्रोक्सिल समूह युक्त कार्बन यौगिकों के यौगिक की अभिक्रिया दो कार्बोक्सिलिक समूह के यौगिकों के साथ की जाती है और हाइड्रोक्सिल हाइड्रोक्सिल्स कार्बोक्सिलिक समूह के मध्य अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप एस्टर समूह बनाए जाते हैं। चूंकि इसे ऐसे इस रेशे में अनेक एस्टर समूह होते हैं इसलिए इसे पॉलिस्टर कहते हैं। पॉलिस्टर का उपयोग कपड़े के रूप में, पाल नौकाओं का पाल बनाने में, अग्निशमन में प्रयुक्त हौज पाइप बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। Carbon fibre, carbon fibre carbon परमाणुओं की लंबी श्रृंखला से बने होते हैं और इनका संक्षारण नहीं होता है। इनका इसका निर्माण संश्लिष्ट रेशों को ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में गर्म करके किया जाता है और जिससे रेशे अपघटित होकर कार्बन फाइबर उत्पन्न करते हैं। इसका उपयोग अंतरिक्ष यान या खेलकूद की सामग्री बनाने में होता है। पेट्रोलियम उद्योग, इसमें पेट्रोलियम प्राकृतिक गैस के नीचे पाया जाता है और कच्चे पेट्रोलियम को प्रभाजी आसवन के द्वारा शुद्ध किया जाता है और इसमें भिन्न भिन्न क्वथनांक पर संघनित प्रभाज पृथक पृथक इकट्ठे कर लिए जाते हैं और जिसे पेट्रोलियम का उत्पाद भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? उत्पाद भी कहते हैं। पेट्रोलियम का, का उत्पाद, पेट्रोलियम प्रभाजों के नाम हो गया तार परिस्पर, ताप परिसय और कार्बन अणुओं की संख्या और उपयोग इसका। प्राकृतिक गैस, नेचुरल गैस 30 डिग्री सेल्सियस से नीचे, और इसमें आप देखेंगे सी वन से सी फोर तक रसोई गैस के रूप में इसका उपयोग होता है। पेट्रोल या या फिर गैसोलीन 20 से आप देखेंगे 100 डिग्री सेल्सियस तक, सी फाइव से आप सी टेन तक ईंधन मोटर एवं स्प्रेस्ट के रूप में। नेफ्था ये 100 डिग्री सेल्सियस से 180 डिग्री सेल्सियस, सी सेवन से आप सी ट्वेल्व तक संश्लिष्ट संश्लिष्ट रेशे के उत्पादन के रूप में। किरासन तेल, केरोसिन तेल भी इसे कहते हैं, और 175 डिग्री सेल्सियस से 250 डिग्री सेल्सियस सी सी टेन से सी ट्वेल्व तक लैंप या स्टोव जलाने के लिए ईंधन के रूप में उपयोग करते हैं। अगर आप लोग गांव में रहते हैं और आपके यहाँ बिजली की समस्या होती होगी तो मुझे लगता है कि इसे आप लोगों ने बेहतर देखा होगा, लैंप और स्टोव जलाने में इसका उपयोग। और आप देखिए कि जो सोसाइटी होती है ना, जो पीडीएस के तहत जो आपने देखा होगा कि गरीबों को गरीबी रेखा में जो आते हैं उन्हें खाद्यान्न मिलता है, चीनी मिलती है, और आप देखिए गेहूँ, चावल और आपने नमक और आप देखेंगे तेल भी मिलता होगा उन्हें। डीजल, डीजल आप देखेंगे 250 डिग्री सेल्सियस से 350 डिग्री सेल्सियस, सी सोलह से सी बीस तक डीजल इंजन के रूप में। स्नेहक तेल 350 से 300, 350 से 450 डिग्री सेल्सियस, सी बीस से लेकर सी तीस तक स्नेहक के रूप में और दवा बनाने में इसका उपयोग होता है। पेट्रोलियम जेली ये 450 से देखिए 500 डिग्री सेल्सियस, सी तीस से सी पैंतीस तक स्नेहक एवं दवा बनाने में। पाराफिन मोम ये 500 डिग्री सेल्सियस से ऊपर और सी पैंतीस से सी चालीस तक मोमबत्ती एवं जलरोधी बनाने में। कोलतार ये अवशिष्ट, ये अवशिष्ट और सड़क बनाने में इसका उपयोग होता है, ठीक है।
अब बात करते हैं कार्बनिक रसायन से संबंधित विभिन्न तथ्य। ठोस कपूर से बाष्प बनने की क्रिया को ऊर्ध्वपातन कहा जाता है। दूध से दही बनना किण्वन कहलाता है। पेट्रोल की गुणवत्ता ऑक्टेन संख्या से अभिव्यक्त की जाती है। अच्छे अपस्फोट रोधी यौगिकों के ऑक्टेन संख्या का मान उच्च होता है और पेट्रोल की स्फोटक रोधी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए टेट्राएथिल सीसा का उपयोग किया जाता है। विमानन गैसोलीन में ग्लाइकोल मिलाया जाता है क्योंकि यह पेट्रोल के हेमीभवन को रोकता है। व्यापारिक वैसलीन पेट्रोलियम से निकाला जाता है। पैराफिन पेट्रोलियम परिशोधन का उप उत्पाद है। पेट्रोल का मुख्य संघटक ऑक्टेन है। गोबर गैस, प्राकृतिक गैस, बायोगैस, सेप्टिक टैंक से निकलने वाली गैसों के मिश्रण में मुख्यतः मीथेन गैस होती है। एलपीजी का प्रमुख घटक ब्यूटेन है। खाद्यान्नों में अधिकांश विस्फोट हवा के साथ मीथेन के मिश्रण से होता है और सिगरेट लाइट में ब्यूटेन गैस प्रयुक्त होती है। शीतक फियोन डाईफ्लोरो डाइक्लोरोमेथेन मस्टर्ड गैस का उपयोग प्रथम विश्व युद्ध में आयुध के रूप में किया गया था। उन्नीस सौ चौदह अठारह की बात हो रही है। गैस बिल्डिंग एवं फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए एसिटिलीन का उपयोग होता है। कैल्शियम कार्बाइड कार्बाइड जल से उपचारित करने पर एसिटिलीन देता है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन का ज़्यादातर इस्तेमाल रेफ्रिजरेटर में होता है। मैथिल अल्कोहल को वुड स्पिरिट भी कहा जाता है। संशोधित स्पिरिट में पंचानवे परसेंट भाग एथाइल अल्कोहल होता है। एल्को एल्कोहलिक खमी खमीरन का आखिरी उत्पाद एथाइल अल्कोहल है। काष्ठ से प्राप्त पायरोलिग्नियस अम्ल में 10 परसेंट एसिटिक अम्ल होता है। बायोडीजल के उत्पादन में ट्रांस एस्टरीफिकेशन की प्रक्रिया अपनाई जाती है और आयोडोफॉर्म का प्रयोग पूर्तिरोधी के रूप में करते हैं। आंसू गैस का रासायनिक नाम अल्फा क्लोरो एसिटोफिनोन है। खाद्य पदार्थ जैसे चटनी, सॉस, फलों के रस आदि के परीक्षण के लिए सोडियम बेंजोएट का प्रयोग किया जाता है परिरक्षण के लिए। नेफ्थलीन का मुख्य स्रोत कोलतार है। पॉलीकार्बोनेट बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में उपयोग होता है। समझ रहे हैं आप लोग, जो आप लोग देखते हैं ना कि मकानों में कई बार लगवा देते हैं, कई बार आपने देखा है गाड़ियों में भी लगी रहती है। मोम एल्डिहाइड है, फलों का मधुर स्वाद फ्रक्टोज के कारण होता है। अब बात करते हैं ईंधन के रूप, ईंधन के बारे में। वह पदार्थ जो हवा में जलकर बगैर अनावश्यक उत्पाद के ऊष्मा उत्पन्न करता है, इसे ईंधन कहते हैं। एक अच्छे ईंधन से के निम्नलिखित गुण होने चाहिए। वह सस्ता एवं आसानी से उपलब्ध होना चाहिए, उसका ऊष्मीय मान उच्च होना चाहिए, जलने के बाद उससे उससे अधिक मात्रा में अपशिष्ट पदार्थ नहीं बनना चाहिए, बचना चाहिए। जलने के दौरान या बाद में कोई हानिकारक पदार्थ नहीं उत्पन्न होना चाहिए। उसका जमाव परिवहन आसान होना चाहिए, उसका जलना नियंत्रित होना चाहिए, उसका प्रज्वलन ताप निम्न होना चाहिए।
और जिस न्यूनतम ताप पर कोई पदार्थ जलना शुरू करता है ना, तो उसे उस पदार्थ का प्रज्वलन या फिर ज्वलन ताप कहते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, क्या करिएगा, याद रखिएगा। ईंधन का ऊष्मीय मान, किसी ईंधन का ऊष्मीय मान ऊष्मा की वह मात्रा है जो उस ईंधन के एक ग्राम को वायु या ऑक्सीजन में पूर्णतः जलाने के पश्चात प्राप्त होती है। किसी भी अच्छे ईंधन का ऊष्मीय मान अधिक होना चाहिए और सभी ईंधनों में हाइड्रोजन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है, परंतु सुरक्षित भंडारण की सुविधा नहीं होने के कारण उपयोग आमतौर पर नहीं किया जाता है इसका। और हाइड्रोजन का उपयोग रॉकेट ईंधन के रूप में तथा उच्च ताप उत्पन्न करने के वाले जो ज्वालकों में किया जाता है। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहते हैं। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है, किसे भविष्य का ईंधन कहते हैं? हाइड्रोजन को। फिर आप देखेंगे अपस्फोटन व ऑक्टेन संख्या। कुछ ईंधन ऐसे होते हैं जिनका परमाणु, जिनका वायु मिश्रण का इंजनों के सिलेंडर में ज्वलन समय इसके पहले हो जाता है, जिसकी ऊष्मा पूर्णतः कार्य में परिवर्तित न होकर धात्विक ध्वनि उत्पन्न करने में नष्ट हो जाती है। यही धात्विक ध्वनि अपस्फोटन कहलाती है। ऐसे ईंधन जिनका अपस्फोटन अधिक होता है उपयोग के लिए उचित नहीं माने जाते हैं। अपस्फोटन कम करने के लिए ऐसे ईंधनों में अपस्फोटक रोधी यौगिक मिला दिए जाते हैं, जिससे इनका अपस्फोटन कम हो जाता है। और सबसे अच्छा अपस्फोट रोधी यौगिक टेट्राएथिल लेड है और अपस्फोटन को ऑक्टेन संख्या के द्वारा व्यक्त किया जाता है। किसी ईंधन जिसकी ऑक्टेन संख्या जितनी अधिक होती है का अपस्फोटन उतना ही कम होता है तथा वह उतना ही उत्तम ईंधन वाला माना जाता है। ईंधन का वर्गीकरण देखें तो भौतिक अवस्था के आधार पर ईंधन को निम्न भागों में बांटते हैं। एक ठोस ईंधन और द्रव ईंधन, गैसीय ईंधन। ठोस ईंधन में लकड़ी, कोयला, चारकोल, कोक हो गया। द्रव में देखें तो petrol, spirit, diesel, ether, kerosene, alcohol हो गया। गैसीय में देखें प्राकृतिक gas, coal gas, producer gas, गोबर गैस आदि हो गया। कोयला की बात करें तो कार्बन की मात्रा के आधार पर कोयला चार तरह का होता है। पीट कोयला, इसमें कार्बन की मात्रा 50 से 60% तक होती है। इसे जलाने पर अधिक राख और धुआं निकलता है। यह सबसे निम्न कोटि का कोयला होता है। लिग्नाइट कोयला, कोयला इसमें कार्बन की मात्रा पैंसठ से 70% तक होती है। इसका रंग भूरा होता है। इसमें जलवाष्प की मात्रा अधिक होती है। बिटुमिनस कोयला, इसे मुलायम कोयला भी कहा जाता है। इसका उपयोग घरेलू कार्यों में होता है। इसे में आप देखें कार्बन की मात्रा 70% से 85% तक होती है। एंथ्रेसाइट कोयला, यह कोयले की सबसे उत्तम कोटि होती है। इसमें कार्बन की मात्रा 85% से भी अधिक रहती है। द्रव ईंधन की बात करें तो आप देखेंगे कि पेट्रोलियम, डीजल, केरासिन, केरोसिन तेल, अल्कोहल, स्प्रिट सभी द्रव ईंधन के उदाहरण हैं। गैसीय ईंधन, प्राकृतिक गैस, यह पेट्रोलियम कुआँ से निकलती है। इसमें 90% हाइड्रोकार-, हाइड्रोकार्बन होता है, जिसमें 80% मीथेन होती है। और घरों में प्रयुक्त होने वाली द्रवित प्राकृतिक गैस को एलपीजी कहते हैं। यह ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होता है, जिसमें उच्च दाब पर द्रवित कर सिलेंडरों में भर दिया जाता है। ब्यू-, ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होता है।
आप लोग अपने घर में देखते हैं ना, एलपीजी अधिक ज्वलनशील होती है, अतः इसे होने वाली दुर्घटनाओं से बचने के लिए इसमें सल्फर के यौगिक मेथाइल मरकॉप्टेन को मिला दिया जाता है ताकि इससे रिसाव की इसकी गंध का पहचान हो सके। और जीवाश्म ईंधनों में स्वच्छतम ईंधन प्राकृतिक गैस ही है। गोबर गैस भी आप लोग सुने होंगे। गीले गोबर पशुओं के मल के सड़ने पर ज्वलनशील मीथेन गैस बनती है जो वायु की उपस्थिति में सुगमता से जलती है और गोबर गैस संयंत्र में शेष रह जा रहे पदार्थ का उपयोग का कार्बनिक खाद के रूप में किया जाता है। प्रोड्यूसर गैस, यह गैस लाल तप्त कोक पर, कोक पर वायु प्रवाहित प्रवाहित करने वाली करके बनाई जाती है और इससे मुख्यतः कार्बन मोनोऑक्साइड ईंधन का काम करता है। इसमें सत्तर परसेंट अगर आप देखें नाइट्रोजन, पच्चीस परसेंट कार्बन मोनोऑक्साइड, चार परसेंट कार्बन मोन कार्बन डाइऑक्साइड रहता है। इसका ऊष्मीय मान ग्यारह सौ से लेकर आप देखिए सत्रह सौ पचास कैलोरी आप देखिए किलो प्रति के जी होता है। और कांच और इस्पात उद्योग में इसका उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है। जल गैस, इसका हाइड्रोजन आप देखें उनचास, कार्बन मोनोऑक्साइड पैंतालीस, कार्बन डाइऑक्साइड चार दशमलव पाँच होता है। रक्त तप कार्बन पर जल वाष्प प्रवाहित करने पर जल गैस प्राप्त होता है। इसे भाप अंगार गैस भी कहते हैं। इसका ऊष्मीय मान आप देखें पच्चीस सौ से अट्ठाईस सौ कैलोरी प्रति केजी होता है। इसका उपयोग हाइड्रोजन और अल्कोहल के निर्माण में अपचायक के रूप में होता है। कोल गैस, ये आप देखेंगे कोयले के भंजक आसवन से बनाया जाता है। यह रंगहीन तीक्ष्ण गंध वाली गैस है। यह वायु के साथ विस्फोट मिश्रण बनाती है। इसमें आपका चाल, इसमें चौवन परसेंट हाइड्रोजन, पैंतीस परसेंट मीथेन, ग्यारह परसेंट कार्बन मोनोऑक्साइड, आठ पाँच परसेंट हाइड्रोकार्बन और तीन परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड होता है। ईंधन का ऊष्मीय मान उसकी कोटि का निर्धारण करता है। अल्कोहल को जब पेट्रोल में मिला दिया जाता है तो उसे पावर अल्कोहल कहते हैं, जो ऊर्जा का एक वैकल्पिक स्रोत है। सिगरेट लाइटर में ब्यूटेन का प्रयोग होता है। द्रव हाइड्रोजन और द्रव ऑक्सीजन का प्रयोग रॉकेट में ईंधन नौदक के रूप में किया जाता है। प्रति ग्राम ईंधन द्वारा मोचित ऊर्जा की दृष्टि से हाइड्रोजन सर्वोत्तम ईंधन है, या सर्वोत्तम ईंधन है। अब धातुओं की बात कर लेते हैं। ऐसे तत्व हाइड्रोजन के अतिरिक्त जो इलेक्ट्रॉन को त्याग कर धनायन प्राप्त प्रदान करते हैं धातु कहलाते हैं। धातुएं सामान्यतः चमकदार, अधात वर्ध तथा तन होती हैं। धातुएं ऊष्मा एवं विद्युत की सुचालक होती हैं। चांदी विद्युत का सर्वश्रेष्ठ सुचालक है। धातुओं में विद्युत चालकता घटते क्रम में पहले चांदी, फिर तांबा, एल्यूमिनियम, टंगस्टन। ठीक है। सीसा की ऊष्मीय एवं विद्युत चालकता सबसे कम होती है। किसकी? सीसा की। धातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति क्षारीय होती है। अवसाद अगर अपवाद में अगर क्रोमियम ऑक्साइड की प्रकृति अम्लीय होती है, तो ये भी आप लोग याद रख लीजिए।
A N Z N P B के ऑक्साइड उभयधर्मी होते हैं। धातुएं प्रायः तनु अम्लों से हाइड्रोजन विस्थापित करती हैं। तमा तांबा तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया नहीं करते। और सबसे हल्की धातु आप देखें तो लिथियम है, सबसे भारी धातु ऑस्मियम है और सबसे कठोर धातु क्रोमियम है। इन तीनों पॉइंटों को जरूर नोट करिएगा आप लोग अपने पास, ठीक है। अगर क्वेश्चन आए तो आप लोग उनके आंसर दे पाएंगे। धातुओं की प्राप्ति, पृथ्वी की भूपर्पटी धातुओं का मुख्य स्रोत है। भूपर्पटी में मिलने वाली धातुओं में एल्यूमिनियम सात परसेंट, लोहा चार परसेंट, क्रोम कैल्शियम तीन परसेंट क्रमशः प्रथम द्वितीय तृतीय स्थान पर रहता है। सबसे ज्यादा एल्यूमिनियम। खनिज, भूपर्पटी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्व या यौगिक को खनिज कहते हैं। अयस्क, वे खनिज जिनके धातुओं को सुग, सुगमतापूर्वक तथा लाभकारी रूप में निष्कासित किया जाता है अयस्क कहलाते हैं। अयस्क यहाँ देखिए, अयस्क का सांद्रण उच्च उच्च अभिक्रियाशील धातुएं, मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं, निम्न अभिक्रियाशील धातुएं, गलित धातु का विद्युत अपघटन शुद्ध धातु, और मध्यम अभिक्रियाशील धातुओं में कार्बोनेट अयस्क और सल्फाइड अयस्क। फिर यहाँ देखेंगे कार्बोनेट अयस्क के नीचे निस्तापन भर्जन, फिर आप धातु का ऑक्साइड, फिर धातु का अपघटन, धातु का शोधन, अयस्क से धातु निष्कर्षण में प्रयुक्त, ठीक, ये आप लोग जरूर धातु का शोधन तक। निम्न अभिक्रियाशील धातुओं में सल्फाइड अयस्क, भर्जन, धातु परिष्करण, ठीक है। ये आप देखिए धातुएं हो गई। निष्कर्षण की विधि K N A C A M G L विद्युत अपघटन, Z N F E P V C U carbon के उपयोग से अपचयन, ए जी यू प्राकृतिक अवस्था में उपस्थित। धातु कर्म, मनुष्य कर्म तो आप लोगों ने सुना होगा, लेकिन धातु कर्म भी देख लीजिए। अयस्कों से धातुओं के निष्कर्षण और परिष्करण में सम्मिलित विभिन्न प्रक्रमों को धातु कर्म कहते हैं। गैंग, अयस्क में मिले अशुद्ध पदार्थ को गैंग कहते हैं। फ्लेक्स, अयस्क में मिले गैंग अशुद्ध पदार्थ को हटाने के लिए बाहर से मिलाए गए पदार्थ को फ्लेक्स कहते हैं। धातुमल, गैंग एवं फ्लेक्स के लिए के मिलने से बने पदार्थ धातुमल कहलाते हैं। निस्तापन, इस प्रक्रिया में धातु के अयस्क को उसके द्रवणांक से नीचे के ताप पर गर्म करते हैं ताकि अयस्क में मिले वाष्पशील अशुद्धियां दूर हो जाए। भर्जन, इस प्रक्रिया में धातु के अयस्क को हवा को गर्म हवा की उपस्थिति में उसके द्रवणांक से नीचे के ताप पर गर्म कर, करते हैं ताकि इसमें मिले अशुद्धि ऑक्सीकृत हो जाए। स्मेल स्मेल्टिंग, इस इस प्रक्रिया में धातु कोक और फ्लेक्स की उपस्थिति में उसके द्रवणांक से ऊपर के ताप पर गर्म करके जिससे शुद्ध धातु प्राप्त होती है। सक्रियता श्रेणी, इसमें आप दे, आप देखेंगे कि सक्रियता श्रेणी वह सूची है जिसमें धातुओं की क्रियाशीलता को अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। कार्बोनेट अयस्क को निस्तापन द्वारा धातु ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है और सल्फाइड अयस्क को भर्जन द्वारा धातु ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है। धातु ऑक्साइड को कार्बन, एल्यूमिनियम तथा विद्युत अपघटनी अपचयन द्वारा धातु में अपचयित चयित किया जाता है।
तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। सोडियम, पोटेशियम पोटेशियम तथा कैल्शियम धातुओं को उनके गलित क्लोराइडों के विद्युत अपघटन द्वारा निष्कर्षित किया जाता है, जबकि एल्यूमिनियम धातु को उसके गलित ऑक्साइड के विद्युत अपघटन द्वारा निष्कास निष्कर्षित किया जाता है। गलित लवणों लवणों के विद्युत अपघटन के दौरान शुद्ध धातु कैथोड पर निक्षेपित होती है। सक्रियता देख लीजिए, सक्रियता श्रेणी, धातुओं की सापेक्ष अभिक्रियाशीलता। पोटेशियम घटते क्रम में सबसे अधिक अभिक्रियाशील, सबसे घटती अभिक्रिया और सबसे कम। पोटेशियम, सोडियम, फिर कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जस्ता, लोहा, सीसा, हाइड्रोजन, तांबा, पारा, चांदी, सोना। ठीक है, पोटेशियम की खोज हम्फ्री डेवी ने किया था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। संक्षारण, धातुओं को उसकी सतह पर वायु एवं आर्द्रता के प्रभाव द्वारा नष्ट होना संक्षारण कहलाता है। लोहे में जंग लगना, तांबे की सतह पर हरे रंग की परत चढ़ना, चांदी की वस्तुओं का काल काली हो जाना संक्षारण के उदाहरण है। लोहे में जंग लगने के लिए वायु में ऑक्सीजन और नमी दोनों की आवश्यकता होती है। लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। जंग लगने से लोहे का भार बढ़ जाता है। लोहे में जंग लगने में पदा, बना पदार्थ फेरी फेरीसोफेरिक ऑक्साइड होता है। जल के अणुओं की संख्या एक्स बदलती रहती है। जल रहित लोहा बनाने में प्रयुक्त महत्वपूर्ण धातु क्रोमियम है। पेंट करके, तेल लगाकर, ग्रीज लगाकर, यस यशद लेपन, क्रोमियम लेपन, एनोडी एनोडीकरण और या मिश्र धातु बनाकर लोहे को जंग लगने से बचाया जा सकता है। यशद लेपन, लोहे व इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर जस्ते की पतली परत चढ़ाने की विधि को यस यशद लेपन कहते हैं। तांबा वायु में उपस्थित आर्द्र कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करता है, जिससे इसकी सतह से भूरे रंग की चमक धीरे धीरे खत्म हो जाती है और इस पर हरे रंग की परत चढ़ जाती है और यह हरा पदार्थ कॉपर कार्बोनेट होता है। तांबा का शत्रु तत्व गंधक है। शरीर में तांबा की मात्रा बढ़ने पर विल्सन नामक रंग रोग होता है। क्लोरो क्लोरो क्लोरीमीटर और तड़ित चालक तांबा का बना होता है। कुछ प्रमुख धातुएं हैं, उनके अयस्क हैं, यानी भी देख लीजिए। ये धातुएं हो गए, अयस्क हो गए, इनका सूत्र हो गया। जैसे सोडियम, चिली साल, इनके अयस्क चिली साल्टपीटर, ट्रोना, बोरेक्स, साधारण नमक, इनके सूत्र अगर आप देखें तो चिली के N A C, N A N H N O three, trona का N A two C O three, two N A H C O three, three H two O. Borax का आप देखेंगे तो N A two B four O seven ten H two O. साधारण नमक एन ए सी एल, ठीक है। एल्यूमिनियम का देखें तो बॉक्साइड, बॉक्साइड का सूत्र A L two O three two H two O. Corundum का आप देखेंगे तो A L two O three. Feldspar का देखेंगे तो K L S I three O three. Cryolite का आप देखेंगे N A three A L F six. Alunite का देखेंगे तो K two S O four A L two S O four three और four A L O H three. फिर इस तरह से कायोलिन का देखेंगे तो three A L two O three, six S I O two और टू एच टू ओ।
नाइटर का देखेंगे पोटेशियम का नाइटर के एन ओ थ्री, कार्नेलाइट का देखेंगे K C L M G C L two six H two O. Magnesium का अगर आप देखें तो मैग्नीशियम में आप देखेंगे तो M G C O three, dolomite में देखेंगे M G C O three C A C O three, Epsom लवण में M G S O four seven H two O, cassiterite में देखेंगे M G S O four H two O, carnallite में आप देखेंगे K C L M G C L two H six H two O, calcium dolomite C A C O three M G C O three, calcite C A C O three, gypsum C S S O four two H two O, fluor fluorspar C A F two, calcium magnesium C A S I O three M G S I O two, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आपका strontium strontianite S R C O three, celestine S R S O four, तांबा copper cuprite C U two O C U two O, copper glance C U two S, copper pyrite C U F E S two. यहाँ पर आप देखेंगे आपका silver ruby silver three A G two S S B two S two, pyrargyrite A G three S B S O S three, horn silver A G C L, सोना calaverite A U T E two, sylvanite, इसमें आप देखेंगे बड़ा कोष्टक फिर छोटा ए जी ए यू कोष्टक बंद छोटा और टी फिर बड़ा, ठीक है। Barium barite B S O four, zinc zinc blende Z N S, calamine Z N C O three, zincite Z N O, पारा cinnabar H G S, tin cassiterite S N O two, lead galma P B P B S, antimony stibnite S B two O S three, cadmium ganokite C D S, bismuth bismuthite B I two S three, लोहा haematite magnetite F E three F E two O three F E three O four, limonite F E two O three three H two O, siderite F E C O three, iron pyrite F E S two, chalcopyrite C U F E S two, cobalt का smeltite A C O S A S two, nickel का मेलेराइट एन आई एस, क्रोमियम का chromite F E O C R two O three, manganese manganese का pyrolusite M N O two, सेलीमिलिंग manganese magnetite M N two O three two H two O, uranium carbon carnotite pitchblende U three O eight U three O eight O eight.
खुली वायु में कुछ दिन छोड़ देने पर सिल्वर की वस्तुएं काली हो जाती हैं। सिल्वर का वायु में उपस्थित सल्फर के साथ अभिक्रिया कर सिल्वर सल्फाइड की परत बनाने के कारण ऐसा होता है। धातु प्रदूषक, कुछ भारी धातुएं जल में घुलकर उसे प्रदूषित कर देती हैं, जैसे कैडमियम, लेड, पारा, सीडी एवं एचजी गुर्दों गुर्दों को एक तरह से नष्ट कर देती है कैडमियम। और आपका जो पारा है ना, ये पीबी यानी कि लेड, ये गुर्दों, जिगर, मस्तिष्क और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करती हैं। पानी में आप देखते हैं कि इस तरह की धातुएं ज़्यादा घुली रहती हैं और आप देखते हैं कि इनकी चेक भी होता रहता है। धातुओं से संबंधित विविध धातुओं का राजा सोना, सोने को कहा जाता है। सोना पृथ्वी के केंद्रीय भाग कोर में सबसे अधिक निकल पाया जाता है। दूसरे स्थान पर आप देखेंगे धातु लोहा है। वहाँ टंगस्टन का संकेत डब्लू होता है। लग, गलनांक लगभग 3500 डिग्री सेल्सियस है। भारत में टंगस्टन का उत्पादन राजस्थान स्थित देगाना खान से होता है। टंगस्टन तंतुओं के उपचयन को रोकने के लिए बिजली के बल्ब से हवा निकाल दी जाती है। जिरकोनियम धातु ऑक्सीजन और नाइट्रोजन दोनों में जलते हैं। बेडिले बेडिलेआइट जिरकोनियम का अयस्क है। न्यूट्रॉनों को अवशोषित करने के गुणों के कारण जिरकोनियम, कैडमियम और बोरोन का उपयोग नाभिकीय रिएक्टर में किया जाता है। बोराइल बेरिलियम धातु का मुख्य अयस्क है। फ्रांसियम एक रेडियो सक्रिय द्रव धातु है। स्टेनलेस सल्फाइड को मोसाइक गोल्ड कहते हैं। इसका प्रयोग फ्रंट रूम में किया जाता है। टिन अपरूपता प्रदर्शित करता है। सोडियम धातु का संग्रहण मिट्टी के तेल में करना चाहिए। सोडियम का प्रयोग परावर्तक लैंपों में किया जाता है जो सड़कों या पर या पार्किंग में रोशनी के लिए लगाए जाते हैं। बिना बुझे चूने का रासायनिक नाम कैल्शियम ऑक्साइड है। शल्यक्रिया में पट्टियों के रूप में कैल्शियम सल्फेट का प्रयोग किया जाता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस जिप्सम से बनता है। एस्बेस्टॉस कैल्शियम और मैग्नीशियम से बनती है। बेरी बेरियम हाइड्रोक्साइड को वेराइटा वाटर कहते हैं। बैरियर सल्फेट का उपयोग बेरियम मील के रूप में उदर के एक्सरे में होता है। आतिशबाजी के दौरान हरा रंग बेरियम की उपस्थिति के कारण और लाल चटक रंग स्ट्रॉन्शियम की उपस्थिति के कारण होता है। लिथियम का सबसे हल्का धात्विक तत्व है और यह सबसे प्रबल अपचायक भी होता है। चांदी, सोना, तांबा, प्लेटिनम, बिस्मथ अपने कम अभिक्रियाशीलता के कारण स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं। गोल्ड, प्लेटिनम, सिल्वर, मरकरी उत्कृष्ट धातुएं हैं। और धातुओं में सबसे अधिक अगाध वर्ग सोना और चांदी है। पारा व लोहा विद्युत धारा के प्रभाव में अपेक्षाकृत अधिक प्रतिरोध उत्पन्न करते हैं। चांदी तथा एवं तांबा विद्युत धारा का सर्वोत्तम चालक माना जाता है। एल्यूमिनियम का सर्वप्रथम पृथक्करण ये 1827 की बात है। ये छोटे छोटे पॉइंट है लेकिन मोटे मोटे पॉइंट है। मेरा कहने का मतलब है कि इनसे परीक्षाओं में क्वेश्चंस जरूर आते हैं, हर बार पूछते हैं।
कार्नोटाइट का रासायनिक नाम पोटेशियम you, यूरेनिल ब्रांडेड होता है। कैंसर रोग के इलाज में कोबाल्ट के समस्थानिक का उपयोग करते हैं। सोडियम परऑक्साइड का उपयोग पनडुब्बी जहाजों और अस्पताल आदि को बंद हवा को शुद्ध करने में करते हैं। ग्रेनोकाइट कैडमियम का अयस्क है। कैडमियम का प्रयोग नाभिकीय रिएक्टरों में न्यूट्रॉन मंदक के रूप में, संग्राहक बैटरी में निम्न गलनांक की मिश्र धातु बनाने में होता है। एक्टिनाइड रेडियो सक्रिय तत्वों का समूह होता है। विश्व प्रसिद्ध एफिल टावर का आधार स्टील और सीमेंट का बना हुआ है। थोलियम का संकेत टीएम है और रेडियो का निष्कर्षण पिंच ब्लेंड से किया जाता है। मैडम क्यूरी ने पिंच ब्लेंड से ही रेडियम का निष्कर्षण किया था। वायुयान के निर्माण में पैलेडियम धातु प्रयुक्त होती है। गैल्मियम धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है। सेली सेलिनियम धातु का उपयोग फोटो इलेक्ट्रिक सेल में होता है। साइटोक्रोम में लोहा उपस्थित होता है। जियोलाइट का प्रयोग जल को मृदु बनाने में होता है। टिन अपरूपता प्रदर्शित करता है। अधिकांश संक्रमण धातु और उनके यौगिक रंगहीन होते हैं। सबसे भारी धातु ओस्मियम, कठोर धातु क्रोमियम, सबसे मजबूत धातु टंगस्टन। पोटेशियम कार्बोनेट को पर्ल एस कहते हैं। नाइक्रोम को निकेल, क्रोमियम और आयरन का मिश्र धातु कहते हैं। विद्युत हीटर की कुंडली नाइक्रोम की ही बनी रहती है। क्रोमिक अम्ल की का रासायनिक नाम क्रोमियम डाइऑक्साइड है। ब्रिटेनिया धातु एंटीमनी और तांबा और टिन की मिश्र धातु है। बारूद 75% पोटेशियम नाइट्रेट, 10% गंधक और 15% आप देखेंगे चारकोल एवं अन्य पदार्थों का मिश्रण होता है। वैविक धातु 90% टिन, 9% एंटीमनी, 2% तांबा होता है इसमें। समूह एक के तत्व चार धातुएं कहलाते हैं और इसके हाइड्रोक्साइड क्षारीय होते हैं, जबकि समूह सेकंड के तत्व क्षारीय मृदा धातुएं कहलाते हैं। टाइटेनियम को रणनीतिक धातु कहते हैं क्योंकि इसका प्रयोग उपयोग रक्षा उत्पादन में होता है। यह इस्पात के बराबर मजबूत लेकिन मजबूत लेकिन भार में उसका आधा गुण वाला होता धातु है। वायुयान का फ्रेम तथा इंजन बनाने में नाभिकीय रिएक्टरों में इसका उपयोग होता है। फ्लैश बल्बों में आप देखेंगे कि नाइट्रोजन गैस के वायुमंडल में मैग्नीशियम का तार रखा जाता है। एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड कपड़ों को आहद बनाने और जलरोधी कपड़े तैयार करने में उपयोग होता है इसका। आधा है और आप देखें जलरोधी। कैल्शियम कार्बाइड पर जल की प्रतिक्रिया से एसिटिलीन गैस उत्पन्न होती है। पिटवा लोहा, इसमें कार्बन की सबसे कम मात्रा रहती है। अब देखें जीरो दशमलव बारह से जीरो दशमलव पच्चीस परसेंट तक रहती है और यह अपेक्षाकृत शुद्ध होता है, सबसे शुद्ध। ठीक है, तो ये भी याद रखिए। आयरन ऑक्साइड Fe2O3 के साथ एल्यूमिनियम की अभिक्रिया का उपयोग रेल की पटरी और मशीन पुर्जों की दरारों को जोड़ने के लिए करते हैं। इस अभिक्रिया को थर्मिट अभिक्रिया कहते हैं।
शरीर में लोहे की कमी से एनीमिया और अधिकता से लोहमयता रोग होता है। अफ्रीका के बॉटू आदिवासियों में लोहमयता रोग पाया जाता है। ऐसा उनके, उनमें लोहे का बर्तन में बियर सेवन के कारण होता है। यानी कि कहने का मतलब है कि वहाँ के लोग लोहे के बर्तन में बियर पीते हैं। ठीक है, कैल्शियम फॉस्फेट मानक मानव हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। टिन की अधिक मात्रा युक्त कांसा को श्वेत कांसा कहते हैं। जिंक फॉस्फाइड का उपयोग चूहा विष के रूप में उपयोग होता है, चूहे को मारने के लिए। लकड़ी की वस्तुओं को कीड़ों से बचाने के लिए उस पर जिंक क्लोराइड का लेपन करते हैं। जिंक ऑक्साइड को जस्ते के का फूल कहते हैं। इसका हराइट अथवा चाइनीज हराइट के नाम से सफ़ेद पेंटों में प्रयोग किया जाता है। इसका उपयोग मरहम और चेहरे की क्रे, के क्रीम बनाने में उपयोग होता है। सिल्वर क्लोराइड के को हॉर्न सिल्वर कहते हैं। इसका उपयोग फोटोक्रोमिक कांच बनाने में होता है। सिल्वर आयोडाइड का उपयोग कृत्रिम वर्षा कराने में होता है। सिल्वर आयोडाइड का। सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग निशान लगाने वाली स्याही बनाने में किया जाता है और मतदान के समय आप मतदाताओं की उंगलियों पर इसी का निशान लगाया जाता है। आप लोग 18 साल के हो चुके होंगे तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ गया होगा और आप लोग वोट डालने जाते होंगे उस समय आपके चिन्ह लगाया जाता होगा नाखून पर। अपशिष्ट हो जाने, सूर्य की प्रकाश में अवघटित हो जाने के कारण इसे रंगीन बोतलों में रखा जाता है। सिल्वर ब्रोमाइड का उपयोग फोटोग्राफी में होता है। चांदी के चम्मच से अंडा खाना वर्जित रहता है क्योंकि चांदी के अंडे में उपस्थित गंधक से प्रतिक्रिया कर काले रंग का सिल्वर सल्फाइड बनाती है, जिससे चम्मच नष्ट हो जाती है। सोना को कठोर बनाने के लिए उसमें तांबा या चांदी मिलाया जाता है। शुद्ध सोना 24 कैरेट का होता है। आभूषण बनाने के लिए 22 कैरेट का सोने का उपयोग होता है। अगर कोई सोनी आपसे कहता है कि शुद्ध सोने का आभूषण बना रहे हैं तो आप लोग सोच लीजिए ये आपको बेवकूफ़ बना रहा है। ठीक है, आयरन पायराइट्स को झूठा सोना, बेवकूफ बेवकूफ़ों का सोना कहते हैं। तो आप समझ रहे हैं आयरन पायराइट्स को, एफ ई एस टू को। स्वर्ण लेपन में पोटेशियम ऑरिसाइनाइड का प्रयोग विद्युत अपघट के रूप में होता है। औरिक फ्लोराइड क्लोराइड का उपयोग सर्प विषरोधी सुई बनाने में होता है। प्लेटिनम को सफेद सोना कहते हैं। पारा को क्वेक सिल्वर के नाम से भी आप लोग जानते हैं। इसका निष्कर्षण मुख्यतः सिनेबार से होता है। पारा को लोहे पात्र में रखा जाता है क्योंकि यह लोहे के साथ अमलगम नहीं बनाता है। ट्यूबलाइट में सामान्यतः पारा का वाष्प और आर्गन गैस भरी रहती है। सीसा सबसे अधिक स्थायी तत्व है। इसका उपयोग कागज पर लिखने में होता है। लेड आर्सेनिक नामक मिश्र धातु का उपयोग गोली बनाने में होता है। कार्बन सीसा का उपयोग कृत्रिम अंगों के निर्माण में होता है। लेड ऑक्साइड को लीथा लीथार्ज कहा जाता है, जो एक उभयधर्मी ऑक्साइड है। इसका उपयोग रबर उद्योग में स्टोरेज बैटरी के निर्माण में और कैलेंट कांच बनाने में होता है। बेसिक लेड कार्बोनेट को राइट लेड कहा जाता है। इसे सफेदा के नाम से आप लोग जानते हैं। लेड टेट्राएथाइल का उपयोग अपस्फोटन रोकने में किया जाता है। लेड पाइप पीने के जल को ले जाने के लिए उपयुक्त नहीं होते हैं क्योंकि ये वायु मिश्रित जल के साथ घोलकर वैसेली लेड हाइड्रोक्साइड उत्पन्न करते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त होने वाला फ्यूज तार लेड और टिन से बना मिश्र धातु होता है। यूरेनियम को आशा धातु कहते हैं। भारत में यूरेनियम का सर्वाधिक उत्पादन झारखंड में होता है। यूरेनियम का समस्थानिक यू दो सौ अड़तीस रेडियो सक्रियता प्रदर्शित नहीं करता है। यूरेनियम कार्बाइड का उपयोग हैबर विधि में अमोनिया के उत्पादन में उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है। यूरेनियम का उपयोग परमाणु ऊर्जा के उत्पादन में होता है। यूरेनियम के नाइट्रेट एवं एसीटेट का उपयोग फोटोग्राफी में होता है। यूरेनियम धातु का निष्कर्षण मुख्यतः उसकी अयस्क पिंचब्लेंड से किया जाता है। प्लूटोनियम एक भारी रेडियो सक्रिय धातु है। यह एक्टिनाइड नाइट श्रेणी का सदस्य है। इसका उपयोग परमाणु बम बनाने में होता है। नागासाकी पर गिराए गए परमाणु बम इसी से बने थे। हरा कशिश फेरस सल्फेट को हरा को क्या कहते हैं? हरा कशिश कहते हैं। इसे गैमन पेट्रोल भी कहते हैं। F E S O four seven H two O, ठीक है। उजला थोता जिंक सल्फेट को उजला थोता कहते हैं। Z N S O four seven H two O. नीला थोता कॉपर सल्फेट को आप देखेंगे नीला थोता कहते हैं, इसे तु, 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 तुतिया भी कहते हैं। S C U S O four five H two O. लाल थोता कोबाल्ट सल्फेट को कहते हैं और C U S O four seven H two O. Zinc phosphide का उपयोग कृंतकनाशी चूहा मारने वाली दवा बनाने के रूप में होता है। जिंक फॉस्फेट रंगने का काम आने वाली तीखा पदार्थ है। क्विक सिल्वर पारा को कहा जाता है। यह सदा किसी भी अमलगम का एक घटक होता है। मोनाजाइट बालू में थो, थोरियम पाया जाता है। मोबाइल फोन बैटरियों में मुख्यतः लिथियम धातु का प्रयोग किया जाता है। प्याज लहसुन में गंधक पोटेशियम की उपस्थिति के कारण होता है। पोटेशियम ब्रोमाइड का प्रयोग फोटोग्राफी में, मोनोपोटेशियम टार्टर टार्टरेट का प्रयोग बेकरी में, पोटेशियम सल्फेट का प्रयोग उर्वरक के रूप में व पोटेशियम नाइट्रेट का उपयोग बारूद बनाने में किया जाता है। मोती का रासायनिक संरचना कैल्शियम कार्बोनेट है। मणिक एवं नीलम एल्यूमिनियम के ऑक्साइड हैं और लेकिन मणिक का लाल रंग क्रोमियम ऑक्साइड के कारण होता है। ऑडियो ऑडियो एवं वीडियो टेप पर आयरन ऑक्साइड का लेप रहता है। लेड पेंसिल में लेड का प्रतिशत शून्य होता है। बोरेक्स या सुहागा का रासायनिक नाम सोडियम टेट्राबोरेट है और इसमें सूजन को कम करने वाले कसेले रोगाणुरोधी बलगम निकालने वाले गुण पाए जाते हैं। फिर आप देखेंगे प्लूटोनियम नामक तत्व सबसे पहले कृत्रिम रूप से उत्पादित किया गया था। इसकी खोज से संबंधित वैज्ञानिक Glenn T Seaborg, Arthur Wahl, Joseph W Kennedy, Adrian McMillan, ये सभी आप देखेंगे इसी इन्हीं से जुड़े हुए हैं। कैल्शियम ऑक्साइड का प्रयोग शुष्क के रूप में भी होता है। परमाणविक घड़ियों में एक टाइम कीपर के रूप में सीजीएम का प्रयोग करते हैं। एल्यूमिनियम उभयधर्मी ऑक्साइड का बना होता है। तो इन पॉइंटों को एक एक करके एक दो बार आप लोग पढ़िएगा आराम से, मुझे लगता है कि आप लोगों को समझ में आ जाएगा। ठीक है, अब हम लोग अधातुओं की भी बात यहीं कर लेते हैं। धातुएं आप लोगों ने देख ही ली हैं। अगर अधातुओं की बात करें तो आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार 22 अधात्वीय तत्व हैं, जिनमें 11 गैस हैं और एक द्रव है और शेष आपकी 10 ठोस हैं। द्रव अवस्था में स्थित अधातु ब्रोमीन है। द्रव अवस्था में स्थित अधातु कौन सी है? ब्रोमीन है। अधातु सामान्यतः ऊष्मा एवं विद्युत की कुचालक होती हैं। अपवाद ग्रेफाइट है इसमें। ग्रेफाइट आपका आप देखेंगे कि इसका विद्युत का क्या रहता है, एक सुचालक रहता है। हाइड्रोजन सबसे पहले देखते हैं तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक ज्ञात हैं, प्रोटीमियम, प्रोटियम और ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। ठीक है, ड्यूटेरियम के ऑक्साइड को भारी जल कहते हैं। भारी जल का सूत्र आप लोग देखते हैं डी टू ओ होता है ना। ठीक है, भारी जल की खोज 1932 में यूरे और वासवर्न ने की थी। साधारण जल के लगभग 7000 भागों में 1% भाग आपका भारी जल का होता है। भारी जल 3.8 डिग्री सेल्सियस पर जमता है। भारी जल के उपयोग की बात करें तो न्यूट्रॉन मंदक के रूप में, ड्यूटेरियम के रूप, ड्यूटेरियम तथा ड्यूटेरियम के यौगिकों बनाने में, ट्रेजर के रूप में, आयनिक व अनआयनिक हाइड्रोजन में विभेद करने में, मृदु मृदु या फिर एवं कठोर जल, जो जल साबुन के साथ आसानी से झाग देता है उसे मृदु जल कहते हैं, और जो जल साबुन के साथ कठिनाई से झाग देता है उसे कठोर जल कहते हैं। जल की कठोरता दो तरह की होती है, अस्थायी कठोरता और स्थायी कठोरता। अस्थायी कठोरता की बात करें तो आप देखेंगे कि जल की कठोरता यदि जल को उबालने से दूर हो जाती है तो इसे इस प्रकार की कठोरता अस्थायी कठोरता कहलाती है। जल की अस्थायी कठोरता उसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट घुले रहने के कारण होती है। अस्थायी कठोरता जल में बुझा चूना अथवा दुधिया चूना डालने से दूर हो जाता है। स्थायी कठोरता, जल की कठोरता यदि जल को उबालने से दूर नहीं होती तो इस प्रकार की कठोरता को स्थायी कठोरता कहते हैं। जल की स्थायी कठोरता उसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट, क्लोराइड, नाइट्रेट आदि लवणों के घुले होने रहने के कारण होती है। जल में सोडियम कार्बोनेट डालकर उबालने से स्थायी और अस्थायी दोनों प्रकार की कठोरता दूर हो जाती है। जल की स्थायी कठोरता दूर करने की मुख्य विधि आप देखें तो परम्यूटिट विधि है। परम्यूटिट सोडियम जिओलाइट को कहते हैं। पानी की स्थायी कठोरता दूर करने के लिए पोटेशियम क्लोराइड सर्वाधिक उपयुक्त है। क्या है? Potassium chloride. और पुराने तेल चित्रों के रंगों के को फिर से उभारने के लिए व बालों के ब्लीचिंग करने में हाइड्रोजन परऑक्साइड का उपयोग करते हैं। फिर बात करते हैं ऑक्सीजन की, तो भूपटल की रचना सामग्री में सबसे अधिक ऑक्सीजन छियालीस दशमलव साठ परसेंट होती है और वायुमंडल में भी आयतन के अनुसार ऑक्सीजन दूसरे स्थान पर है। वायुमंडल में आप सभी जानते हैं कि ऑक्सीजन की मात्रा बीस दशमलव तिरानवे परसेंट होती है। ऑक्सीजन के तीन समस्थानिक होते हैं। एक तो आप देखेंगे कि ऑक्सीजन सोलह, ऑक्सीजन सत्रह, ऑक्सीजन अठारह, सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन सोलह देखने को मिलेगा। ओजोन ओ थ्री जिसे आप लोग कहते हैं, यह ऑक्सीजन का ही एक अपर रूप है। समुद्र तट से आप देखेंगे बत्तीस से साठ किलोमीटर की ऊंचाई पर इसकी सांद्रता अधिक होती है। यह सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाती है हमें। और ओजोन परत के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। और ओजोन परत का जब आप देखे हैं कि क्षरण होता है तो फिर चिंता व्यक्त की जाने लगती है कि अब क्या होगा, अब जो आपकी जो हानिकारक किरणें आती हैं उन्हें कौन रोकेगा, समझ रहे हैं, जो हमारे शरीर की रक्षा करती हैं। सल्फर, पृथ्वी पटल में सल्फर की प्रतिशतता लगभग जीरो दशमलव जीरो पाँच है परसेंट है। सल्फर से प्राप्त महत्वपूर्ण यौगिक औद्योगिक रासायनिक सल्फ्यूरिक अम्ल है। इसे ऑयल ऑफ विटॉल विट्रॉल कहते हैं। सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल अंठानवे परसेंट शुद्ध होता है और इसकी नॉर्मलता अठारह एम है। सल्फ्यूरिक अम्ल के उपयोग की बात करें तो सल्फ्यूरिक अम्ल का मुख्य भाग उर्वरकों जैसे अमोनियम सल्फेट, सुपरफॉस्फेट आदि के संश्लेषण में भी प्रयोग होता है। पेट्रोलियम शोधन में, संचालक में, संचालक बैटरी में बेहद स्तर पर, डिटर्जेंट उद्योग में, रंजक द्रवों, पेंट व रंगों के संश्लेषण में प्रयुक्त होने वाला वाले मध्यवर्ती यौगिक बनाने में। नाइट्रोजन की बात करते हैं। आयतन की दृष्टि से वायुमंडल का अठहत्तर परसेंट भाग आणविक नाइट्रोजन है और वायुमंडल सहित पृथ्वी पर नाइट्रोजन का बहुल भार अनुसार जीरो दशमलव जीरो एक परसेंट है। नाइट्रोजन का उपयोग वहां भी करते हैं जहां किसी निष्क्रिय गैस की आवश्यकता होती है, जैसे लोहा व इस्पात उद्योग में तनुकारक के रूप में। द्रव नाइट्रोजन का उपयोग जैव पदार्थ के शीतक के रूप में भी में भोज्य पदार्थों को जमाने और निम्न निम्न ताप पर शल्य चिकित्सा के लिए होता है। नाइट्रस ऑक्साइड का ऑक्साइड हास्य गैस होती है, इसे हास्य गैस भी कहते हैं। नाइट्रोजन के यौगिकों में अमोनिया एक प्रमुख यौगिक है। इसका निर्माण हेबर विधि द्वारा किया जाता है। यह जल में आसानी से घुलनशील है। अमोनिया के उपयोग अगर आप देखना है तो बर्फ बनाने में, नाइट्रिक अम्ल के निर्माण में, यूरिया, अमोनियम सल्फेट आदि उर्वरक बनाने में, सोडियम कार्बोनेट एवं सोडियम बाइकार्बोनेट के निर्माण में, अमोनियम लवण बनाने में, विस्फोटक बनाने में, कृत्रिम रेशम बनाने में, घरेलू पिसीतित में पिसीतक गैस के रूप में, आंसू गैस के रूप में। दलहनी पौधों की जड़ों में राइजोबियम नामक जीवाणु पाए जाते हैं जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण में भाग लेते हैं। प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा यह वाहनों और तथा कारखानों से निकलने वाली नाइट्रोजन के ऑक्साइड तथा हाइड्रोजन पर सूर्य के प्रकाश की क्रिया के कारण उत्पन्न होता है। यह सामान्यतः घनी आबादी वाले उन शहरों में होता है जहां पेट्रोल और डीजल वाले वाहन बहुत अधिक मात्रा में चलते हैं और नाइट्रिक ऑक्साइड एनओ निकालते हैं। इसमें आंखों में जलन होती है और आंसू आ जाते हैं। यह कोहरा श्वसन तंत्र को भी हानि पहुंचाता है। इस कोहरे को भूरी धुंध एनओ टू के रूप में के भूरे रंग के कारण होता है। एनओ से रासायनिक अभिक्रिया द्वारा एनओ टू बन जाती है। तड़ित के कारण भी नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की प्रतिक्रिया से नाइट्रोजन के ऑक्साइड बनते हैं।
नाइट्रस ऑक्साइड एक सामान्य वायुमंडलीय गैसीय प्रदूषक को उस समय वायु बहुत उपयोगी पाया जाता है जब वह शरीर की कोशिकाओं में उत्पन्न होता है। इसके हृदय रोग की चिकित्सा होती है और इसके इसके आश्चर्यजनक ड्रग वियाग्रा विकसित होता है। इसकी खोज पर वैज्ञानिक रॉबर्ट एफ फर्चगोट, लुइस इग्नारो और फरीद मुराद को उन्नीस सौ अंठानवे का औषधि विज्ञान का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। पीतल की बर्तन की कलई कर, करते समय गर्म बर्तन की सफाई के लिए प्रयोग की जाने वाली अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से अमोनियम एवं हाइड्रोक्लोरिक एसिड का धुआं निकलता है। फास्फोरस की बात कर लेते हैं। फास्फोरस प्राणी तथा वनस्पति पदार्थों का आवश्यक अवयव है। यह हड्डियों और जीव कोशिकाओं में उपस्थित रहता है। फास्फोरस अपरूपता प्रदर्शित करता है। श्वेत फास्फोरस, लाल फास्फोरस, काला फास्फोरस। लाल फास्फोरस और श्वेत फास्फोरस की अपेक्षा कम क्रियाशील और अम्ल तथा अम्ल विलेय है। यह फास्फोरस का स्थायी अपरूप है। युद्ध के समय धुएं का पर्दा बनाने के लिए फॉस्फीन का प्रयोग होता है। दिया सलाई के नोक पर लाल फास्फोरस होता है, जो आप लोग माचिस देखते हैं ना, उसी की बात हो रही है। माचिस की तीली आप देखते हैं। हेलोजन वर्ग छः वर्ग सात ए के तत्वों को हेलोजन कहा जाता है। हेलोजन में सर्वाधिक अभिक्रियाशील धातु फ्लोरीन है। फ्लोरीन के उपयोग की बात करें तो इसका उपयोग U F six S F six बनाने में होता है। इसका क्रमशः परमाणु ऊर्जा उत्पादन और पराविद्युती विद्युतिकी में इस्तेमाल किया जाता है। एच एफ के उपयोग द्वारा क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिक एवं पॉली टेट्राफ्लोरोएथिलीन टेफ्लॉन संश्लेषित किए जाते हैं। क्लोरोफ्लोरो का यौगिकों को फियोन कहते हैं। इसका उपयोग प्रशीतक के रूप में और एरोसोल में किया जाता है। नॉन स्टिक बर्तन का ऊपरी परत टेफ्लॉन का बना होता है। क्लोरीन का उपयोग अनेक कार्बनिक यौगिक जैसे पॉलीवाइनिल क्लोराइड, क्लोरीनीकृत हाइड्रोकार्बन, औषधियाँ, शाकनाशी तथा कीटनाशी के संश्लेषण में किया जाता है। पीने के पानी को शुद्ध करने में भी इसका उपयोग होता है। तरल अवस्था में पाया जाने वाला अधातु ब्रोमीन है। इसका उपयोग एथिलीन ब्रोमाइड के संश्लेषण में होता है, जिसका सीसाकृत पेट्रोल में मिलाया जाता है। इसके अतिरिक्त सिल्वर ब्रोमाइड बनाने में ब्रोमीन इस्तेमाल किए जाते हैं, जिसकी आवश्यकता फोटोग्राफी में होती है। समुद्री खरपतवार आयोडीन का महत्वपूर्ण स्रोत है। आयोडीन सामान्यतः पर ठोस अवस्था में पाया जाता है। आयोडीनीकृत नमक साधारणतः पोटेशियम आयोडाइड के रूप में दिया जाता है। आयोडीन में धात्विक चमक होती है। क्या होती है? धात्विक चमक होती है। अधातुओं से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। सिलिकॉन कार्बाइड का दूसरा नाम कार्बो कार्बोरेंडम है। वाहनों से निकलने वाली प्रदूषित गैस मुख्यतः कार्बन मोनोऑक्साइड है। इसकी इसकी विषाक्त विषाक्तता मुख्यतः रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को प्रभावित करती है। वायु प्रदूषक में यह सबसे हानिकारक है। कार्बन मोनोऑक्साइड की विषैली प्रकृति को कार्बोलिक अम्ल समाप्त कर देता है। रात को पेड़ के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती क्योंकि इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का मोचन होता है, ठीक है, रात में।
क्वार्ट्ज कैल्शियम सिलिकेट से बनता है। कृत्रिम सांस लेने के लिए ऑक्सीजन और हीलियम का मिश्रण दिया जाता है, जहां ऑक्सीजन की कमी हो वहां। कार्बन डाइऑक्साइड CO2 का उपयोग आग बुझाने में, मृदु पेय पदार्थ में, बीकर को भंडारित करने में, सोडा वाटर में, डबल रोटी को स्पंजी बनाने में, हरित गृह प्रभाव में, गृह प्रभाव में आप देखें CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग करते हैं। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस CO2 ही है। ओजोन गैस चांदी की सतह को काला कर देती है। क्या कर देती है? काला कर देती है। फिर आप देखेंगे हाइड्रोजन सल्फाइड की गंध सड़े अंडे के समान होती है। किसकी? हाइड्रोजन सल्फाइड की। यह स्वयं जलती है लेकिन जलने में सहायक नहीं होती है। इसकी उपस्थिति के कारण पीतल पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाता है। लेड संचायक बैटरी के आवेशित होने पर सल्फ्यूरिक अम्ल की खपत होती है। निष्क्रिय गैस आवर्त सारणी में शून्य वर्ग में छह तत्व helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये सभी तत्व रासायनिक रूप से निष्क्रिय हैं और अतः इन तत्वों को अक्रिय गैस या उत्कृष्ट गैस कहते हैं। इन गैसों में आर्गन और जीनॉन कुछ यौगिक बनाते हैं। अक्रिय गैसों की खोज करने का श्रेय रैमजे को प्राप्त है। और हीलियम की बात करें तो हीलियम हल्की तथा अज्वलनशील गैस है। इसकी खोज फ्रैंकलैंड और लोको लोकोअर ने की। इसका उपयोग गुब्बारों में भरने, गुब्बारों को भरने में, मौसम संबंधी अध्ययनों के लिए, ठंडी वायु वाली नाभिकीय भट्टी में, द्रव हीलियम का उपयोग निम्न ताप पर प्रयोग में, निम्न तापीय अभिकर्मक के रूप में, अस्पतालों में कृत्रिम सांस में ऑक्सीजन के साथ हीलियम मिला गैस दिया जाता है। गोताखोरों द्वारा भी अधिक गहराई में सांस के लिए हीलियम व ऑक्सीजन के मिश्रण का उपयोग किया जाता है। हवाई जहाज के टायरों में भरने में इसका उपयोग होता है हीलियम का। वायु के साथ विस्फोट मिश्रण नहीं बनाने के कारण वायु भरे गुब्बारों में हीलियम को हाइड्रोजन की अपेक्षा वरीयता दी जाती है। नियोन का उपयोग, नियोन और विसर्जन लैंपों में ट्यूबों, वायुयान के और दीप्ति बल्बों में भरी जाती है, जिसका विज्ञापन के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसका उपयोग हवाई अड्डों पर विमान चालकों को संकेत देने के लिए भी करते हैं, इसका क्योंकि इसका प्रकाश कोहरे में अधिक चमकता है। आर्गन की बात करें, इसकी खोज श्रेय का श्रेय रैमजे को जाता है। यह वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली अक्रिय गैस है आर्गन। आर्गन का उपयोग मुख्यतः उच्च तापीय धातु कर्मिक प्रक्रियाओं, धातुओं अथवा मिश्र धातुओं की आर्क वेल्डिंग में निष्क्रिय वातावरण उत्पन्न करने और बिजली के बल्ब भरने में इसका उपयोग होता है। कैप्टॉन, इसका उपयोग बिजली बल्ब बनाने में व फोटोग्राफी में, और आप देखें इसे लेजर बनाने में भी प्रयोग होता है कैप्टॉन। जीनॉन, यह सर्वाधिक यौगिक बनाने वाला अक्रिय गैस है, इसे स्टेंजर गैस भी कहते हैं। यह जल में घुलनशील है। रेडॉन, रेडॉन को छोड़कर अन्य सभी अक्रिय गैस वायुमंडल में मुक्त रूप से रह पाई जाती हैं। यह रेडियो सक्रिय तत्व है, इसका उपयोग रेडियोथेरेपी के रूप में कैंसर के इलाज में किया जाता है। फिर आपकी ये धातुएं हैं, अधातुएं हैं, उनके यौगिकों का उपयोग हो गया, जैसे फेरिक ऑक्साइड हरा कांच बनाने में, फेरस लवणों के निर्माण में, फेरिक यौगिक जेवरात पॉलिश करने में, फेरिक लवणों के निर्माण में, फेरिक हाइड्रोक्साइड ये आप देख प्रयोगशाला में प्रतिकारक के रूप में दवा बनाने में, फेरक सल्फेट का रंग उद्योग में, मोहर लवण मोहर लवण बनाने में, स्याही बनाने में, आयोडीन का कीटाणुनाशक के रूप में, औषधियों के उत्पादन में, टिंचर आयोडीन बनाने में, रंग उद्योग में, ब्रोमीन रंग उद्योग में, टिंचर गैस बनाने में, प्रतिकारक के रूप में, औषधि बनाने में ब्रोमीन का उपयोग होता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल क्लोरीन बनाने में, अम्लराज बनाने में, रंग बनाने में, क्लोराइड लवण के निर्माण में, क्लोरीन का हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के निर्माण में, मास्टर गैस बनाने में, ब्लीचिंग पाउडर बनाने में, कपड़ों और कागजों को विरंजित करने में, सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four प्रयोगशाला के प्रतिकारक के रूप में, रंग उत्पादन में, पेट्रोलियम के शुद्धिकरण में, स्टोरेज बैटरी में, सल्फर डाइऑक्साइड अवकारक के रूप में, ऑक्सीकारक के रूप में, विरंजक के रूप में, हाइड्रोजन सल्फाइड सल्फाइड के निर्माण में, लवणों को भास्मिक मूलकों को गुणात्मक विश्लेषण में, सल्फर कीटाणुनाशक के रूप में, रबर वल वल्केनाइज करने में, बारूद बनाने में, औषधि के निर्माण में, अमोनिया प्रतिकारक के रूप में, आइस फैक्ट्री में, रेयॉन बनाने में, नाइट्रस ऑक्साइड शल्य चिकित्सा में। फास्फोरस की बात करें तो लाल फास्फोरस का उपयोग दिया सलाई बनाने में, श्वेत फास्फोरस चूहे मारने में, श्वेत फास्फोरस दवा बनाने में, फास्फोरस ब्रांज बनाने में, प्रोड्यूसर गैस भट्टी गर्म करने में, सस्ते ईंधन के रूप में, धातु निष्कर्षण में, वाटर गैस ईंधन के रूप में, वेल्डिंग के वेल्डिंग के कार्य में, कोल गैस ईंधन के रूप में, निष्क्रिय वातावरण तैयार करने में, carbon dioxide C O two soda water में, आग बुझाने में, हाई स्टील के निर्माण में, हार्ड स्टील के निर्माण में, carbon monoxide C A C O C L two बनाने में, ग्रेफाइट इलेक्ट्रोड बनाने में, स्टोव की रंगाई में, लोहे के बने पदार्थों पर पॉलिश करने में, हीरा का आभूषण निर्माण में, कांच काटने में हीरा का उपयोग होता है। एल्यूमिनियम सल्फेट कागज उद्योग में, कपड़ों की सब छपाई में, आग बुझाने में, अग्निरोधक कपड़ा बनाने में, अनाद aluminium chloride A L C L three petroleum के भंजन में, पोटेशियम सल्फेट या पोटासेलम इसका उपयोग जल को शुद्ध करने में, चमड़ा उद्योग में, कपड़ों की रंगाई में, अग्निरोधक वस्त्र बनाने में, रक्त स्राव रोकने में, हजामत के दौरान कट जाने पर और ये बनाने में। फिटकरी पोटासेलम को ही हम साधारण तौर पर फिटकरी के नाम से जानते हैं और यह पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट का द्विलवक लवण है। फिटकरी का रासायनिक नाम पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट है। इसका रासायनिक सूत्र K two S O four A L two S O four कोष्टक आप देखें थ्री, फिर आप ट्वेंटी फोर एच टू ओ, इसे पोटास फिटकरी भी कहते हैं। फिटकरी के भौतिक गुण की बात करें तो नब्बे डिग्री सेल्सियस ताप पर यह पिघल जाता है। आगे इसे यदि 200 डिग्री सेल्सियस ताप पर तक गर्म करने पर इसका क्रिस्टल जल निकल जाता है।
और यह एक शांत पदार्थ में परिवर्तित हो जाती है जिसे वारंट एलम कहते हैं। वारंट एलम को फिटकरी के फूल के नाम से भी आप लोग जानते हैं। फिटकरी के उपयोग की बात करें तो रक्त बहाव को रोकने में, जीवाणुनाशक एवं प्रतिरोधी के रूप में, थल जल शोधन में, चमड़ा तथा कागज उद्योग में चिकना करने में, कपड़ों की रंगाई में, छपाई के रंग में बंधक के रूप में, मर्क्यूरिक क्लोराइड कैलोमेल बनाने में, कीटनाशक के रूप में, कीटनाशक के रूप में, मर्क्यूरिक ऑक्साइड मलहम बनाने में, जहर के रूप में, मरकरी थर्मामीटर में, सिंदूर बनाने में, अमलगम बनाने में, जिंक ऑक्साइड श्वेत पिगमेंट के रूप में, जिंक सल्फेट या जिंक सल्फेट उजला थोथा, लेथेपोन के निर्माण में, आंखों के लिए लोशन बनाने में, कैलिको छपाई में, चर्म उद्योग में, कवकनाशी के रूप में, जिंक क्लोराइड टेक्सटाइल उद्योग में, कार्बनिक संश्लेषण में, ताम कांच आदि की सतहों को जोड़ने में, जिंक ऑक्साइड मलहम बनाने में, पोर्सिलेन में चमक लाने में, जिंक का बैटरी बनाने में, हाइड्रोजन बनाने में, कैल्शियम कार्बाइड कैल्शियम साइनाइड और एसिटिलीन निर्माण में इसका उपयोग होता है। कैल्शियम ऑक्सी क्लोराइड या फिर ब्लीचिंग पाउडर C A O C L two, इसका उपयोग कीटाणु कीटाणुनाशक के रूप में, कागज तथा कपड़ों के विरंजक में, रासायनिक उद्योगों में उपचारक के रूप में, क्लोरोफ्लोरो के कारण क्लोरोफॉर्म के उत्पादन में। ब्लीचिंग पाउडर बुझे हुए चूने पर से क्लोरीन गुजार कर तैयार किया जाता है। कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट या ब्लास्टर प्लास्टर ऑफ पेरिस, इसका उपयोग मूर्ति बनाने में, शल्य चिकित्सा में पट्टी बांधने में, छतों एवं दीवारों को चिकना बनाने में, कैल्शियम कार्बोनेट चूना बनाने में, टूथपेस्ट दंत मंजन बनाने में, सीमेंट उद्योग में, कैल्शियम सल्फेट या जिप्सम स्वाद के रूप में प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने में, अमोनियम सल्फेट बनाने में, सीमेंट उद्योग में, कैल्शियम अवकारक के रूप में पेट्रोलियम से सल्फर बना हटाने में, मैग्नीशियम क्लोराइड रुई की सजावट में, सोरेल सीमेंट के रूप में, मैग्नीशियम कार्बोनेट दंत मंजन बनाने में, दवा बनाने में, जिप्सम लवण बनाने में, मैग्नीशियम धातु मिश्रण बनाने में, फ्लैश बल्ब बनाने में, थर्माइट बिल्डिंग बनाने में, मैग्नीशियम ऑक्साइड औषधि निर्माण में, रबर पूरक के रूप में, बॉयलरों के प्रयोग में, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड चीनी उद्योग में, मेलासिस से चीनी तैयार करने में, मिल्क ऑफ मैग्नेशिया के रूप में बाजार में लाए जा रहे पित्ती अम्ल का मुख्य तत्व मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है। कॉपर सल्फेट या नीला थोथा कीटाणुनाशक के रूप में विद्युत सेलों में, कॉपर के शुद्धिकरण में, रंग बनाने में, क्यूप्रिक क्लोराइड ऑक्सीकारक के रूप में जल शुद्धिकरण में, धागों की रंगाई में, क्यूप्रिक ऑक्साइड ब्लू तथा ग्रीन ग्लास निर्माण में, पेट्रोलियम के शुद्धिकरण में, क्यूपस ऑक्साइड लाल गिलास के निर्माण में, पेस्टिसाइड के रूप में। कॉपर की बात करें तो बिजली के तार बनाने में, बर्तन बनाने में, ब्रास तथा ब्रांज बनाने में।
फिर आपका सोडियम नाइट्रेट एन टू बनाने में प्रतिकारक के रूप में, सोडियम नाइट्राइट खाद के रूप में के एन ओ थ्री और एच एन ओ थ्री के निर्माण में, सोडियम सल्फेट या ग्लोबल ग्लोबर लवण औषधि बनाने में, सस्ता कांच बनाने में, सोडियम बाइकार्बोनेट या खाने का सोडा अग्निशमक यंत्र बनाने में, बेकरी बनाने उद्योग में प्रतिकारक के रूप में, सोडियम कार्बोनेट या धोवन सोडा गिलास निर्माण में, कागज उद्योग में, जल की स्थायी कठोरता हटाने में, धुलाई के लिए घरों में धावन सोडा का उपयोग भी होता है। सोडियम थायोसल्फाइड या हाइपो, इसका प्रयोग फोटोग्राफी में होता है। हाइड्रोजन और पेरोक्साइड ऑक्सीकारक के रूप में, कीटाणुनाशक के रूप में, रेशम, ऊन, कप, चमड़ा वगैरह के विरंजन में, लेड के रंगों में, भारी जल न्यूक्लियर प्रतिक्रियाओं में, ड्यूटरेटेड यौगिक के निर्माण में, हाइड्रोजन अमोनिया के उत्पादन में, कार्बनिक यौगिक के निर्माण में, द्रव हाइड्रोजन रॉकेट ईंधन के रूप में, सोडियम सोडियम पेरोक्साइड बनाने में, पोटेशियम परमैंगनेट इसे लाल दवा के नाम से जाना जाता है, यह जल की को कीटाणु रहित करता है, इसका उपयोग एंटीसेप्टिक या डिसरेन रेनफेक्टेंट की तरह किया जाता है। बोरेक्स या सुहागा या सोडियम टेट्राबोटेट, इसका टूथपेस्ट में पेस्ट बनाने में, मुख्य शोधन बनाने में, साबुन बनाने में, आंखों को संक्रमण से बचाने में, मूत्र संक्रमण के इलाज में और मासिक धर्म की समस्या में, खांसी के इलाज में, आर्थराइटिस के इलाज में। देखिए इनसे इसलिए बोल रहा हूँ कि इनसे क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे कि इसका उपयोग किस लिए होता है, या आपसे पूछ ले कि इसको रॉकेट ईंधन के रूप में इनमें से किसका होता है, इस तरह की सोडियम पैराऑक्साइड बनाने में किसका उपयोग होता है, तो ये सभी इस तरह के क्वेश्चंस पूछेंगे जरूर, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं आपका मिश्र धातु है कुछ। मिश्र धातु किसी धातु का किसी अन्य धातु या अधातु के साथ मिश्रण को मिश्र धातु कहते हैं। मिश्र धातु के गुण उनके घटकों के गुणों से भिन्न होते हैं जिनमें मिलकर मिश्र धातु बनी होती है। सामान्यतः मिश्र धातु उनके घटक उपयोग हो गए। पीतल, इसमें आप देखेंगे सी यू और जेड एन का एक तरह से मिश्रण रहता है, सत्तर परसेंट सी यू और तीस परसेंट आप जेड एन। बर्तन बनाने में इसका उपयोग होता है। कांसा सी यू और एस एन से बनता है। सिक्का, घंटी एवं बर्तन बनाने में नब्बे परसेंट इसमें कॉपर और एस एन आप देखेंगे दस percent. German silver C U और Z N plus N E से बनता है, साठ परसेंट आपका कॉपर रहेगा, जेड एन आपका बीस परसेंट, बीस और निकल यानी कि बीस परसेंट एन आई। बर्तन बनाने में इसका उपयोग होता है। Rolled gold C U L U, C U इसमें नब्बे परसेंट और A L U A L इसमें दस परसेंट। सस्ते आभूषण बनाने में। Gun metal C U Z N plus N N, इसमें क्रमशः नब्बे परसेंट, दस और आठ, दो और आठ परसेंट। तो गियर बेयरिंग बनाने में। फिर आप देखेंगे delta delta metal C U Z N F E, इसमें साठ अड़तीस इस तरह से आप देख सकते हैं। जहाज के पंखा बनाने में। मुंज मेटल, इसमें सी यू आप देखेंगे साठ percent, Z N Z N रहेगा चालीस परसेंट। सिक्का बनाने में।
डच मेटल, इसमें सी यू रहेगा अस्सी परसेंट, जेड एन रहेगा आपका बीस परसेंट, सस्ते आभूषण बनाने में। मोनेल मेटल, सी यू इसमें सत्तर परसेंट, एन आई इसमें तीस परसेंट, क्षार रखने वाले बर्तन बनाने में। टाँका सोल्डर, एस एन इसमें सड़सठ परसेंट, पी पी इसमें तैंतीस परसेंट, इलेक्ट्रॉनिक सर्किटों के जोड़ों में टाँका लगाने में। रोज मेटल, इसमें बी आई रहेगा आपका पचास परसेंट, पी बी रहेगा आपका अट्ठाईस परसेंट, एस एन रहेगा बाईस परसेंट, स्वचालित फ्यूज बनाने में। मैग्ने मैग्नेलियम, इसमें ए एल रहेगा पंचानवे परसेंट, एम जी रहेगा पाँच परसेंट, हवाई जहाज के ढांचा ढांचा बनाने में। ड्यूरेलुन ड्यूरेलुमिन, ए एल यू इसमें पंचानवे परसेंट, सी यू इसमें चार परसेंट, एम जी दशमलव पाँच परसेंट और एम एन दशमलव पाँच परसेंट, बर्तन बनाने में, रसोई का सामान बनाने में। टाइप मेटल में आप देखेंगे पी बी आपका बयासी परसेंट, एस बी आपका पंद्रह परसेंट, एस एन आपका तीन परसेंट। पीतल हाइड्रोजन सल्फाइड की मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु में रंगीन हो जाता है। क्या हो जाता है? रंगीन हो जाता है। टाका ए गलांक लेड टिन जिसमें से यह बना होता है से कम होता है। इस्पात लोहा एवं जीरो दशमलव एक परसेंट से एक दशमलव पाँच परसेंट कार्बन की मिश्र धातु इस्पात कहलाती है। इस्पात की अन्य मिश्र धातु इस तरह है। स्टेनलेस स्टील, स्टेनलेस इस्पात, इसमें अठारह परसेंट तक क्रोमियम और निकल होता है। यह संक्षारण या जंग प्रतिरोधी होता है। इसका उपयोग बर्तन और सल उपकरण बनाने में किया जाता है। टंगस्ट टंगस्टन इस्पात पंद्रह से आप देखेंगे बीस परसेंट टंगस्टन और पाँच परसेंट क्रोमियम और कुछ वेनेडियम युक्त इस्पात टंगस्टन इस्पात कहलाता है। इसमें उच्च तापों पर भी कठोरता बनी रहती है। इसका उपयोग बेधन यंत्रों व उच्च वेग खराद मशीनों के कर्तन कर्तन यंत्रों को बनाने के लिए करते हैं। सिलिकॉन इस्पात पैंतीस परसेंट आप देखें सिलिकॉन, परंतु अत्यधिक कम कार्बन युक्त सिलिकॉन इस्पात को ट्रांसफार्मर और विद्युत चुंबक बनाने के लिए उपयोग करते हैं। पंद्रह परसेंट सिलिकॉन युक्त सिलिकॉन इस्पात अत्यधिक कठोर और अम्लरोधी होता है। इसका उपयोग अम्लवाही पाइपों और पंपों को बनाने के लिए करते हैं। कोबाल्ट इस्पात, इस इस प्रकार के इस्पात में पैंतीस परसेंट तक कोबाल्ट होता है और जिसके कारण इसमें विशिष्ट चुंबकत्व का गुण आ जाता है। इसका उपयोग स्थायी चुंबक बनाने में होता है। फिर आप देखेंगे मैग्नीज इस्पात, सात से बीस परसेंट मैग्नीज युक्त इस्पात अत्यंत इस्पात अत्यंत कठोर, दृढ़ और टूट फूट रोधी होता है। इसका उपयोग हेलमेट, सेल सल संदलन यंत्रावली तथा चोर अभेद तिजोरी बनाने में होता है। निकेल इस्पात, इसमें क्रोमियम या निकेल या दोनों के कुछ प्रतिशत अंश विद्यमान होते हैं, या निकेल छत्तीस परसेंट होता है तो उसमें वैज्ञानिक उपकरण एवं यंत्र बनाने बनाए जाते हैं। तथा अगर इसमें छियालीस परसेंट निकेल उपस्थित तो इसका उपयोग लैंप, बल्ब, रेडियो बल्बों को बनाने में होता है। जिरकोनियम धातु का प्रयोग अभेद या गोली सह मिश्र धातु के इस्पात में बनाने में होता है।
एनीलिंग, इस्पात को उच्च ताप पर गर्म कर धीरे धीरे ठंडा करने पर उसकी कठोरता घट जाती है, इस प्रतिक्रिया को एनीलिंग कहते हैं। अमलगम, पारा को मिश्र धातु अमलगम कहलाता है। निम्न धातुएं अमलगम नहीं बनाती हैं, लोहा, प्लेटिनियम, कोबाल्ट, निकिल, टंगस्टन आदि। ठीक है, ये भी याद रखिएगा। मानव निर्मित पदार्थ, इन्हें भी देख लीजिए। इसमें अगर आप देखें तो प्रमुख विस्फोटक हो गए पहले तो, जैसे डायनामाइट, और इसका आविष्कार अठारह सौ सड़सठ में अल्फ्रेड नोबेल ने किया था, और सभी, आप सभी जानते हैं कि इन्हीं के नाम पर नोबेल पुरस्कार भी दिए जाते हैं। यह नाइट्रोग्लिसरीन को किसी अक्रिय पदार्थ जैसे लकड़ी के बुरादे में अवशोषित करके बनाया जाता है, और जिलेटिन डायनामाइट में नाइट्रो सेलुलोज की मात्रा उपस्थित रहती है, और इसके विस्फोट के समय उत्पन्न गैसों का आयतन बहुत अधिक होता है। और आधुनिक डायनामाइट में नाइट्रोग्लिसरीन की जगह सोडियम नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है। तो ये डायनामाइट की कहानी हो गई। फिर है आपका ट्राई नाइट्रोटाल्विन टी एन टी। यह टाल्विन के साथ सा, के साथ सांद एच टू एस ओ फोर एवं सांद एच एन ओ थ्री की क्रिया से बनाया जाता है। इसकी विस्फोट गति आप देखेंगे उनहत्तर सौ मीटर प्रति सेकंड होती है, छह हजार नौ सौ मीटर प्रति सेकंड। फिर आप देखें ट्राई नाइट्रोफेनॉल टी एन पी, इसे पिक्रिक अम्ल भी कहते हैं, और यह फिनॉल एवं सांद एच एन ओ थ्री अम्ल की क्रिया से बनाया जाता है। फिर आप देखेंगे ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन टी एन जी, यह एक रंगहीन तेलीय द्रव है, इसे नोबेल का तेल भी कहते हैं, नोबल का तेल, और यह डायनामाइट बनाने के का, काम आता है। यह सांद सल्फ्यूरिक अम्ल व सांद नाइट्रिक अम्ल की ग्लिसरीन के साथ अभिक्रिया करके बनाया जाता है। आरडीएक्स, आरडीएक्स आप जानते हैं, आरडीएक्स का पूरा नाम research and development developed explosive है, ठीक है। इसका रासायनिक नाम साइक्लो ट्राईमेथाइलिन ट्राई नाइट्रोमाइन है, और इसे प्लास्टिक विस्फोट भी कहा जाता है। और इस विस्फोट को यूएसए में साइक्लोनाइट, जर्मनी में हेक्सोजन और इटली में टी फोर के नाम से भी जानते हैं। आरडीएक्स में तापमान एवं आग की गति को बढ़ाने के लिए एल्यूमिनियम चूर्ण को मिलाया जाता है। आरडीएक्स विस्फोट की ऊष्मा 1510 किलो कैलोरी किलो कैलोरी प्रति किलोग्राम होता है, और इसकी खोज 1899 में जर्मनी के हेंस हेनिंग ने शुद्ध सफेद दानेदार पाउडर के रूप में किया था। इसका उपयोग द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इसे स्थिर यौगिक के रूप में परिवर्तित किए जाने के बाद प्रारंभ हुआ। बारूद, इसकी खोज रॉज रोजर बेकर ने किया था और इसे बनाने में पोटेशियम नाइट्रेट का उपयोग किया जाता है। इसका प्रथम अभिलेखित प्रयोग 1346 में अंग्रेजों द्वारा यूनान के युद्ध में किया गया था।
हमारे देश में हम लोग भले ही बाद चल में चलना शुरू किया हो तकनीक के क्षेत्र में, बाकी देश बहुत आगे रहे हैं। साबुन, सभी साधारण साबुन उच्च वसीय अम्लों जैसे स्टेरिक, पाल्मिटिक अथवा ओलिक अम्ल के सोडियम अथवा पोटेशियम लवणों के मिश्रण होते हैं। साबुन बनाने की क्रिया को साबुनीकरण कहते हैं। वे साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण कास्टिक सोडा होते हैं कड़े साबुन कहलाते हैं। इनका प्रयोग उपयोग कपड़ा धोने में किया जाता है। किसमें? कपड़ा धोने में इसका उपयोग होता है, ठीक है। और इसमें आप देखें वे साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के पोटेशियम लवण कास्टिक पोटास होते हैं वे मुलायम साबुन कहलाते हैं। इनका उपयोग स्नान करने में किया जाता है। डिटर्जेंट, इसकी लंबी श्रृंखला का हाइड्रोकार्बन होता है इसमें, और श्रृंखला के अंत में एक ध्रुवीय समूह, परंतु ये साबुन से इस मामले में उत्तम है कि C A plus two, M G plus two और F E plus three ion के साथ अघुलनशील लवण नहीं प्रदान करते हैं। उदाहरण के लिए sodium alkyl sulfonate, sodium alkyl alkyl benzene sulfonate आदि। डिटर्जेंट एवं एंजाइम मिला हुआ पदार्थ बहुत ही साफ धुलाई करते हैं और इस प्रकार की धुलाई को माइक्रो सिस्टम धुलाई कहते हैं। पानी में साबुन और डिटर्जेंट की मैल दूर करने की क्रिया को मिसेल के नाम से मिसेल के निर्माण के द्वारा होती है। सीमेंट आता है फिर आपका। चूना पत्थर या खड़िया को मृत्तिका, लाल मिट्टी या सेल के साथ खूब गर्म करने से प्राप्त होने वाले पदार्थ को सीमेंट कहते हैं और इसमें कैल्शियम के एल्यूमिनेटो और सिलिकेटों का मिश्रण होता है। सीमेंट उत्पादन संयंत्रों को चूना पत्थर, चिकनी मिट्टी और जिप्सम की आवश्यकता होती है। और सीमेंट प्रमुख रूप से कैल्शियम सिलिकेटों और एल्यूमिनियम सिलिकेटों का मिश्रण है, जिसमें आप देखें जल के साथ मिश्रित करने पर जमने का गुण होता है। जल के साथ मिश्रित करने पर सीमेंट का जमना उसमें उपस्थित कैल्शियम सिलिकेटों और एल्यूमिनियम सिलिकेटों के जल योजन के कारण होता है। सीमेंट में दो से पाँच परसेंट तक जिप्सम मिलाने का उद्देश्य सीमेंट के प्रारंभिक जमाव को धीमा करना होता है। सीमेंट की धीमा जमाव से उसका अत्यधिक दृढ़ीकरण होता है। सीमेंट का संगठन जिसमें आप देखेंगे सी ए ओ सी ए ओ साठ से सत्तर परसेंट, एस आई ओ टू बीस से पच्चीस percent, A L two O three पाँच दस से दस percent, F E two O three दो से तीन परसेंट, एम जी ओ दो परसेंट, एन ए टू ओ इसमें एक दशमलव पाँच परसेंट, के टू ओ एक दशमलव पाँच परसेंट, एस ओ टू एक परसेंट, इनका सबका मिश्रण से सीमेंट बनता है आपका। सन 1824 में एक ब्रिटिश इंजीनियर जोसेफ एस्पडिन ने चूना पत्थर और चिकनी मिट्टी से जुड़ने वाला ऐसा नया पदार्थ बनाया जो अधिक शक्तिशाली और जलरोधी था। उसने उसे पोर्टलैंड सीमेंट कहा क्योंकि यह रंग में पोर्टलैंड के चूना पत्थर जैसा था। ठीक है, फिर आप देखेंगे उर्वरक।
मृदा में बाहर से मिलाए जाने वाले वे रासायनिक पदार्थ जो मृदा को उपजाऊ बनाने में सहायक होते हैं उर्वरक कहलाते हैं। उर्वरक कई प्रकार के होते हैं। आप लोग भी देखते होंगे कि जब आप लोग बुआई करते हैं तो कुछ खाद आप लोग ऊपर से मिलाते होंगे कि हमारी फसल अधिक उपजाऊ हो। नाइट्रोजन के उर्वरक देख लीजिए, इन उर्वरकों में मुख्यतः नाइट्रोजन तत्व पाया जाता है। यूरिया, यूरिया में छियालीस परसेंट नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है। H two N C O N H two. Ammonia sulphate, इसमें आप देखेंगे इसमें नाइट्रोजन अमोनिया के रूप में उपस्थित रहती है। अमोनिया की मात्रा लगभग आप देखेंगे तो पच्चीस परसेंट रहती है। आलू के लिए अच्छा उर्वरक है, अगर आप लोग आलू की खेती करते हैं तो इसका उपयोग कर सकते हैं। अमोनिया सल्फेट का प्रयोग चूना रहित भूमि में नहीं किया जाता है। कैल्शियम नाइट्रेट, यह नाइट्रोजन का सबसे अच्छा उर्वरक है। बाजार में नॉर्वे जी, जीनियन साल्ट पीटर के नाम से जाना जाता है। कैल्शियम साइनामाइड, इसका प्रयोग बुआई करने से पहले किया जाता है और कार्बन के साथ इसके मिश्रण को बाजार में नाइट्रोलिम के नाम से बेचा जाता है। पोटेशियम के उर्वरक, potassium chloride, potassium nitrate, potassium sulphate आदि पोटेशियम के कुछ प्रमुख उर्वरक हैं। फास्फोरस के उर्वरक, सुपर फास्फेट ऑफ लाइम, फास्फेटिव धातुमल फास्फोरस के प्रमुख उर्वरक हैं। सुपर फास्फेट को हड्डियों को पीसकर बनाया जाता है। इसमें बीस से सोलह से बीस परसेंट पी टू ओ फाइव रहता है। कृत्रिम मधुरक, जैसे प्राकृतिक मधुरक जैसे सुक्रोज हो गया, ग्रहण की गई कैलोरी बढ़ाते हैं और इससे बहुत से लोग कृत्रिम मधुरक प्रयोग करना अधिक पसंद करते हैं। आर्थोसल्फो बेंजीमाइड, जिसे सैकरीन भी कहते हैं, यह प्रथम लोकप्रिय कृत्रिम कृत्रिम मधुरक है। इसकी खोज अठारह सौ उन्यासी में हुई थी। यह सुक्रोज से आप देखेंगे पाँच सौ पचास गुना अधिक मीठी होती है। यह शरीर से अपरिवर्तित रूप से रूप में ही मूत्र के साथ उत्सर्जित हो जाती है और यह सेवन के पश्चात पूर्ण अक्रिय और अहानिकारक प्रतीत होती है। इसका प्रयोग मधुमेह के रोगियों और उन व्यक्तियों के लिए जिन्हें कैलोरी अंतर्ग्रहण कर पर नियंत्रण की आवश्यकता होती है अत्यधिक महत्वपूर्ण है। आप सभी जानते हैं कि जैसे कई लोगों को डायबिटीज रहती है तो उनके लिए ये कह सकते हैं आप। बाजार में बिकने वाला कुछ प्रमुख कृत्रिम मधुरक है एस्पा एस्पार्टेम, सैकरीन, सुक्रालोज और एलीटेम। एस्पार्टेम सबसे अधिक सफल और व्यापक रूप से उपयोग में आने वाला कृत्रिम मधुरक है। यह सुक्रोज के मुकाबले सौ अधिक सौ गुना अधिक मीठा होता है। यह एस्पार्टिक अम्ल और फेनिल एलानिन से बने डाईपेप्टाइड की मेथिल एस्टर है। इसका उपयोग केवल डंडे डं, ठंडे खाद्य पदार्थों, पेय पदार्थों तक ही सीमित होता है, क्योंकि खाना पकाने के तापमान पर अस्थायी होता है। एलिटेम अधिक प्रबल मधुरक है। यद्यपि यह एस्पार्टेम से अधिक स्थायी होता है, परंतु इसका प्रयोग करते समय मिठास अनियंत्रित करना कठिन होता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
सुक्रालोस, सुक्रोज, ट्राइक्लोरो व्युत्पन्न है और इसका रूप, रंग और स्वाद शर्करा जैसा होता है। यह खाना पकाने के तापमान पर स्थायी होता है, यह कैलोरी नहीं देता है। कांच, साधारण कांच सिलिका, सोडियम सिलिकेट और कैल्शियम सिलिकेट का ठोस विलयन मिश्रण होता है। कांच के निर्माण में कच्चे माल के रूप में रेत, सोडा, क्वार्ट्ज का प्रयोग होता है। कांच अक्रिस्टलीय ठोस के रूप में एक अति शीतित द्रव है और इसलिए कांच की क्रिस्टलीय संरचना नहीं होती है और नहीं उसका उसका कोई निश्चित गलनांक होता है। कांच का कोई निश्चित रासायनिक सूत्र नहीं होता है क्योंकि कांच मिश्रण है, यौगिक नहीं है। और साधारणतः कांच का औसत संगठन N A two S O S I O two S C I C A S I O three four S I O two होता है। और रेशेदार कांच का प्रयोग बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में किया जाता है। कांच का एनी अनिलीकरण, कांच की वस्तुओं को बनाने के बाद विशेष प्रकार की भट्टियों में धीरे धीरे ठंडा करते हैं। इस क्रिया को कांच का अनिलीकरण कहते हैं। कांच का रंग, कांच में रंग देने के लिए अल्प मात्रा में धातुओं के यौगिक मिलाए जाते हैं। धात्विक यौगिक का चुनाव वांछित रंग पर निर्भर करता है। कांच के ऊपर चित्र बनाने के लिए फिलो फ्लोरीन का उपयोग कर, किया जाता है। फोटोक्रोमेटिक कांच सिल्वर ब्रोमाइड की उपस्थिति के कारण धूप में स्वतः काला हो जाता है। मिश्रित पदार्थ हो गए कांच का रंग। कोबाल्ट ऑक्साइड गहरा नीला, सोडियम क्रोमेट या फेरस ऑक्साइड हरा, सिली सिलीनियम ऑक्साइड नारंगी लाल, फेरिक ऑक्साइड भूरा, गोल्ड क्लोराइड रूबी लाल, कैडमियम सल्फेट यूरेनियम ऑक्साइड पीला, क्यूप्रिक लवण पीकॉक नीला, क्रोमिक ऑक्साइड हरा, मैग्नीशियम डाइऑक्साइड लाल, क्यूपस ऑक्साइड चटक लाल। कांच के प्रकार और संगठन संगठन का उपयोग, जैसे कांच हो गया, संगठन हो गया, उपयोग इसका। फ्ले, फ्लेंट कांच, पोटेशियम कार्बोनेट, लेड ऑक्साइड व सिलिका, इसका कैमरा, दूरबीन के लेंस व विद्युत बल्ब में उपयोग होता है। पाइरेक्स कांच, सोडियम सिलिकेट, बेरियम सिलिकेट, प्रयोगशाला के उपकरण। सोडा कांच, सोडियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट व सिलिका, ट्यूबलाइट, बोतलें, प्रयोगशाला के उपकरण, दैनिक प्रयोग के बर्तन। कुक्स कांच, सीरियम ऑक्साइड सिलिका, धूप चश्मों के लेंस, यह पराबैंगनी किरणों से होने वाली हानि से बचाता है। पोटास कांच, potassium carbonate, calcium carbonate, silica, अधिक ताप तक गर्म किए जाने वाले कांच के बर्तन, प्रायोगिक उपकरण। प्रकाशीय कांच, पोटेशियम कार्बोनेट, रेड लेड और रेड लेड और सिलिका, चश्मा, सूक्ष्मदर्शी, टेलीस्कोप, प्रिज्म बनाने में इसका उपयोग होता है। उत्प्रेरक, उत्प्रेरण, उत्पर, उत्प्रेरण ऐसे रासायनिक पदार्थ जो अपनी उपस्थिति मात्र से किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित करने की क्षमता रखते हैं तथा स्वयं अभिक्रिया के अंत में रासायनिक रूप से अप्रभावित रहते हैं, उत्प्रेरक कहलाते हैं और तथा यह क्रिया उत्प्रेरण कहलाती है। उत्प्रेरक की खोज का श्रेय बर्जिलियस को दिया जाता है। एंजाइम जैविक उत्प्रेरक है। ये प्रमुख आपके उत्प्रेरक हो गए, ये उद्योग हो गए उत्प्रेरक। अमोनिया गैस बनाने की हेबर विधि, लोहे का चूर्ण।
वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाना निकेल और सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की संपर्क विधि में आप देखिए प्लेटिनम चूर्ण, सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की सीसा कक्ष विधि में नाइट्रोजन की ऑक्साइड, अल्कोहल से ईथर बनाने की विधि में गर्म एल्यूमिना, क्लोरीन गैस बनाने की डीकन विधि में क्यूपिक क्लोराइड। और कुछ प्रमुख तथ्य हैं। पुरातत्व अवशेषों अथवा फॉसिल्स की आयु निर्धारित करने के लिए रेडियो सक्रिय कार्बन का उपयोग सबसे अधिक किया जाता है। यदि किसी द्रव में घुलनशील पदार्थ मिलाया जाए तो द्रव का पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है। यदि क्लोरोफॉर्म को सूर्य के प्रकाश में वायुमंडल में खुला छोड़ दिया जाए तो वह विषैली गैस फॉस्जीन में बदल जाता है। वायुमंडलीय योग मुक्त नाइट्रोजन को नाइट्रेट में परिवर्तित करने की क्रिया नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहलाती है। मिट्टी में क्षारकत्व को घटाने के लिए जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। टेलकम पाउडर के निर्माण में थियोफ्रेस्टस खनिज का उपयोग किया जाता है, ये भी याद रखिए। बर्तन बर्फ में जमने में जिलेटिन बर्फ को पिघलने से रोकने के लिए मिलाया जाता है। शुष्क बर्फ ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को गर्म करने पर वह सीधे गैस में परिवर्तित हो जाती है। पिक्रिक एसिड एक कार्बनिक यौगिक है जिसका उपयोग प्रयोगशालाओं में अभिकर्मक के रूप में होता है। सैकरीन का निर्माण टॉयलुइन से होता है और यह श्वेत क्रिस्टलीय एरोमेटिक यौगिक है जो शर्करा की अपेक्षा पाँच सौ पाँच, पाँच सौ पचास गुना अधिक मीठा होता है, किंतु इसका कोई कैलोरी क्या कैलोरी मान नहीं है। क्रीम एक प्रकार का दूध होता है जिसमें वसा की मात्रा बढ़ जाती है और पानी की मात्रा कम हो जाती है। एक किलोग्राम शहद से लगभग आप देखेंगे पैंतीस सौ कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। नाइट्रस ऑक्साइड को हंसाने वाली गैस कहते हैं, इसकी खोज प्रिस्टली ने कही थी। हड्डियों में आठ परसेंट फास्फोरस होता है। फॉस्फीन गैस का उपयोग समुद्री यात्रा में होम सिग्नल देने की एक तरह से होम, होम सिग्नल देने के लिए उपयोग किया जाता है। क्लोरीन गैस फूलों का रंग उड़ा देती है। सुरक्षक दिया सलाई में लाल फास्फोरस प्रयोग किया जाता है। यूरिया में छियालीस परसेंट नाइट्रोजन की मात्रा होती है। बर्तनों में कलई करने में अमोनियम क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। शुद्ध अल्कोहल में बेंजीन या फिर ईथर मिलाकर पावर अल्कोहल के रूप में हवाई जहाज के, के ईंधन में प्रयुक्त होता है। कृत्रिम सुगंधित पदार्थ बनाने में एथिल एसीटेट का प्रयोग होता है। यूरिया पहला कार्बनिक पदार्थ है जिसे प्रयोगशाला में बनाया गया है। सिरके में एसिटिक अम्ल पाया जाता है। एसिटिलीन का प्रयोग प्रकाश उत्पन्न करने में किया जाता है। रक्त के प्रवाह को रोकने के लिए फेरिक फ्लोराइड का प्रयोग करिए। सौर सौर सेलों में सीजियम प्रयुक्त होता है। पीले फास्फोरस को जल में रखा जाता है। समुद्री घास में आयोडीन पाया जाता है। खाना बनाते समय सर्वाधिक मात्रा में विटामिन नष्ट होते हैं। खाना बनाते समय रजत दर्पण बनाने में ग्लूकोज का प्रयोग होता है। दूध पायस कोलाइडी तंत्र है। यदि दूध से क्रीम को अलग कर दिया जाए तो दूध का घनत्व बढ़ जाता है। अस्पतालों में कृत्रिम सांस के लिए प्रयुक्त सिलेंडरों में ऑक्सीजन एवं हीलियम का मिश्रण रहता है। ऑक्सीजन और हीलियम का, ऑक्सीजन की का महत्व समझा करिएगा और कोरोना महामारी में आप लोगों ने बेहतर समझा होगा।
ठंडे देशों में हिमांक कम करने के लिए कारों के रेडिएटरों में एथिलीन ग्लाइकोल मिलाया जाता है। पुराने तेल चित्रों के रंगों के को फिर से उभारने के लिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड काम करता है। सोडियम को मिट्टी के तेल में रखा जाता है। सबसे कम घनत्व, सबसे हल्का और सबसे प्रबल अपचायक तत्व है लिथियम। सबसे प्रबल उपचायक है फ्लोरीन। सबसे स्वर्ण प्लेटिनम को कहते हैं सफेद स्वर्ण। सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व चांदी एजी। रेडॉन गैसीय तत्व में सबसे भारी है। पोलोनियम के सर्वाधिक समस्थानिक होते हैं सत्ताईस। सल्फ्यूरिक अम्ल को ऑयल ऑफ विट्रियल भी कहा जाता है। नोबेल धातुओं में आप देखेंगे A G, A U, P T, I R, H G, P D, R H, R U, O S होती हैं, ये नोबेल धातु हैं। ठीक है। मेथेनॉल, मेथेनॉल को अब जब बहुत कम मात्रा में भी लिया जाए तो गंभीर विषाक्तजन के साथ साथ अंधेपन का कारण बन सकता है। कांच हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल में घुलनशील सिलिकेट बनाता है, इसी कारण एच एफ का भंडारण कांच के बर्तनों में नहीं किया जा सकता। सोना का घनत्व पारा के घनत्व से ज़्यादा होता है, इसलिए सोना पारा में डूब जाता है। बेस्फेनॉल खाद्य सम-, संवेष्टन सामग्री के विकास के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला रसायन है। जीनॉन को स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं। ए सल्फ्यूरिक अम्ल औद्योगिक निर्माण में प्रयुक्त प्रक्रम, संपर्क विधि, इस्पात बेसमर विधि, सोडियम हाइड्रोक्साइड ले ब्लॉक प्रक्रम, अमोनिया ओवर प्रक्रम। कॉन्टैक्ट लेंस बनाने के लिए पॉली मेथिल मेथिल मेथे मेथे पॉलीमेथिल मेथ एक्रिलेट का उपयोग किया जाता है। लेक्जन बुलेट प्रूफ कांच में प्रयुक्त होता है, बहुलक है। वनस्पति तेल से वनस्पति घी हाइड्रोजनीकरण की प्रक्रिया से बनाई जाती है। वनस्पति घी के औद्योगिक उत्पादन में अपचयन विधि काम में लाई जाती है। मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में ऑक्सीजन होता है। सामान्य अग्निशमन अग्निशामक में कार्बन डाइऑक्साइड, सोडियम बाइकार्बोनेट, तनु गंध गंधकाम्ल की अभिक्रिया से प्राप्त होता है। कार्बन का नैनो प्रतिरूप ग्रेफीन होता है। तो ये कहानी किसकी हो गई आपकी? फिर chemistry की। फिजिक्स के बाद आपकी chemistry खत्म हो गई। अब अब हमें आगे बात करनी है जीव विज्ञान के बारे में। किसके बारे में? जीव विज्ञान के बारे में। तो उस पर भी हम लोग विस्तार से बात करेंगे, आप लोग एंजॉय करते रहिए, ठीक है।